हेलो बच्चों, कैसे हो आप सब? My name is Sania Nair, your chemistry teacher, mentor और दोस्त, और आप सभी का तहे दिल से स्वागत करती हूँ हमारे इस अमेजिंग प्लेटफॉर्म PW पर। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कि आज sprint batch में हम लेकर आ गए हैं केमिस्ट्री का सेकंड चैप्टर और आपकी बुक का भी second chapter, that is is matter around us pure, कि क्या हमारे आसपास का मैटर PURE है कि नहीं है। तो बच्चा ये एक बहुत ही इंटरेस्टिंग चैप्टर है और बहुत ही सिंपल चैप्टर है। इसको हम One Shot में कवर करेंगे, सारे कॉन्सेप्ट्स को सीखेंगे, उन्हें समझेंगे और एंड तक आते आते इस चैप्टर को कहेंगे टाटा बाय बाय। तो चलिए without wasting any more time let's begin. तो पिछले लेक्चर में हमने पढ़ा था कि मैटर को हम क्लासिफाई करते हैं on the basis of physical properties and chemical properties, right? Physical properties में हमने पूरा चैप्टर वन कवर करा था, मैटर इन आवर सराउंडिंग्स, और मैंने आपको तब भी बताया था कि केमिकल प्रॉपर्टीज के लिए हम पढ़ेंगे ये वाला chapter, is matter around us pure, ठीक है। तो देखिए on the basis of chemical properties, अब केमिकल प्रॉपर्टीज के बेसिस पे हम मैटर को क्लासिफाई कर सकते हैं into pure substances, into pure substances and impure substances, ठीक है। PURE substances हो गए और impure substances हो गए। Impure substances को mixtures भी कहते हैं, ठीक है। चलिए PURE substances को फर्दर क्लासिफाई करा जा सकता है into elements and compounds, ठीक है। एलिमेंट्स को फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं into metals, non-metals and metalloids, ठीक है। Metals, non-metals and metalloids. अब आ जाओ impure substances पे। Impure substances जिनको मिक्सचर्स भी कहते हैं, उनको हम क्लासिफाई कर सकते हैं into homogeneous mixtures and heterogeneous mixture. तो बच्चा ये है आपके पूरे चैप्टर का फ्लो चार्ट, मतलब हमारे को इस चैप्टर में इन्हीं इन्हीं टर्म्स को क्या करना है, डिटेल में समझना है। मैटर तो भैया हम पिछले चैप्टर में समझ चुके हैं कि anything which has mass and occupy space is matter. ये PURE substances, ये impure substances, then we have elements, compounds, metal, non metal, metalloids, homogeneous, heterogeneous, इन सारे टर्म्स को डिटेल में पढ़ने का ही एम है हमारा इस चैप्टर का। तो बच्चा चलिए इस चैप्टर को अब अच्छे से बढ़िया से फोकस के साथ शुरू करते हैं। मतलब शुरू तो हम कर ही चुके हैं, पर अब आपको एम पता लग गया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों से एक सवाल पूछती हूँ। चैप्टर का नाम है is matter around us pure. तो आप कहोगे यस मैम, हमारे आसपास का मैटर PURE है, शुद्ध है, यस।
एक और सवाल पूछती हूँ, is all the matter around us pure? क्या हमारे आसपास का सारा मैटर PURE है? तो मुझे कमेंट्स में आंसर बताओ, मैं पांच सेकंड वेट कर रही हूँ। वन टू थ्री फोर फाइव। तो बच्चा करेक्ट आंसर है नो। हमारे आसपास का सारा मैटर PURE नहीं है, PURE है बट सारा PURE नहीं है, तभी तो हमने क्लासिफाई करा है इनटू PURE सब्सटेंसेस, शुद्ध और अशुद्ध सब्सटेंसेस में। ठीक है बच्चा, चलिए तो अब देखिए एक एक करके हम समझते हैं, पढ़ते हैं। सबसे पहले हम आते हैं PURE सब्सटेंसेस पे। अब कॉमन लोगों के लिए, मम्मी पापा, आपका छोटा भाई बहन, दादा दादी, उन लोगों के लिए जनरली PURE सब्सटेंसेस क्या होते हैं भैया? शुद्ध घी है ये, एकदम PURE मिल्क है, PURE नमक है, टाटा नमक, देश का नमक, शुद्ध घी की मम्मी आपको रोटियां परोठियां खिलाती हैं, है ना, उन लोगों के लिए ये चीज़ें PURE हैं। पर अगर उस घी में भैया कोई कीड़ा गिर जाए, मक्खी गिर जाए तो क्या होता है? नहीं नहीं भैया ये तो खराब हो गया, ये तो इम्प्योर हो गया, मक्खी वाला पराठा थोड़ा ना खाएंगे हम। तो किसी भी कॉमन इंसान के लिए ये चीज़ें PURE होती हैं, और वो चीज़ें इम्प्योर कब बनती हैं? जब उसमें कोई अनवांटेड इम्प्योरिटी, कोई अनवांटेड चीज अगर उसमें चली जाए तो हम कहते हैं भैया ये इम्प्योर हो गई, अशुद्ध हो गई है। बट हम क्या है, हम तो साइंटिस्ट हैं और हम बहुत अच्छे से जानते हैं कि साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से ये घी, मिल्क, नमक, ये जो सारी चीजें हैं ये PURE जो है नहीं है। तो हम पढ़ेंगे कि साइंस के पॉइंट ऑफ व्यू से PURE चीजें क्या है। देखो, A, sub, a pure substance is one which is made up of only one kind of particles. एक ऐसा सब्सटेंस जो केवल एक ही तरीके के पार्टिकल्स से मिलके बनता है उसे हम कहते हैं PURE सब्सटेंस। एग्जाम्पल देखिए, गोल्ड हो गया। गोल्ड में सिर्फ गोल्ड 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 गोल्ड, दे गोल्ड दे गोल्ड दे गोल्ड, सिर्फ गोल्ड के ही पार्टिकल्स होंगे। ये नहीं कि एकदम धप्पा मार के अरे यार हम भी यहाँ पे हैं, ऐसा नहीं होगा। उसके बाद ऑक्सीजन, ऑक्सीजन में सिर्फ oxygen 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 oxygen, hydrogen, water, carbon dioxide, carbon dioxide में सिर्फ CO2 CO2 CO2, हर जगह एक ही तरीके के पार्टिकल्स होंगे। तो ऐसे substances which are made up of only one kind of particles उनको कहते हैं PURE सब्सटेंस। ठीक है, अब PURE सब्सटेंसेस के कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स देख लेते हैं। सबसे पहला है a pure substance is homogeneous in nature. Homogeneous का क्या मतलब होता है? होमोजीनियस का मतलब होता है हैविंग यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन, एक जैसा लगता है भैया। अगर मैं अगर मैं नमक को पानी में घोल दूं और अगर दूर रख दूं, ऐसे आपके सामने मैंने दूर एक ग्लास रख दिया, आपको नहीं पता कि उसमें नमक घुला हुआ है, आप एक बार के लिए ना देख के पता भी नहीं कर पाओगे दूर से कि अच्छा उसमें नमक है। क्यों? क्योंकि वो एक जैसा लगता है। ठीक है, उसमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है, there is no visible boundary of separation. देखिए बच्चा, इसको हम कॉन्सेप्ट को आगे भी समझेंगे, बट एक बार ये देख लो, अगर मैं पानी में मिट्टी, रेत को डाल दूं तो आपको रेत अलग से दिखती है, पानी अलग से दिखता है, ठीक है। बट अगर मैं पानी में नमक डाल दूं तो आपको पता भी नहीं लगता कि नमक भैया कहाँ गायब हो गया। तो यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है, No visible boundary of separation, आप ऐसे सेपरेट नहीं कर सकते कि ये चीज़ ये रही, ये चीज़ ये रही, है ना। अब अगर पानी है, आप लोगों को पता है कि पानी किससे बनता है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, तो क्या पानी के ग्लास में आपको दिखता है अरे ये बैठा हाइड्रोजन क्या हालचाल, ये रहा ऑक्सीजन क्या हालचाल, ऐसा तो नहीं होता ना। Uniform composition. Then we have a pure substance has a definite set of properties. अब अगर हम वाटर की बात करें तो वाटर बच्चा कहीं से भी ले लो, दुनिया जहान का कहीं से भी पानी ले लो, नदियों से ले लो, तालाब से ले लो, झरने से ले लो, उसकी प्रॉपर्टीज क्या रहेंगी, फिक्स्ड रहेंगी, डेफिनेट रहेगी। गोल्ड है, गोल्ड के भैया हम चेन बनाते हैं, रिंग बनाते हैं, टॉप्स बनाते हैं, बट गोल्ड की प्रॉपर्टीज चाहे उसका कुछ भी कर लो सेम ही रहेंगी। Then we have cannot be separated into other kinds of matters by physical processes. अब पानी, अगर मैं पानी को छान दूं तो ऊपर हाइड्रोजन और नीचे ऑक्सीजन अलग-अलग हो जाएगा? नहीं होएगा मैम। अगर मैं पानी का इवेपोरेशन कर दूं तो हाइड्रोजन उड़ जाएगा, ऑक्सीजन नीचे रह जाएगा, ऐसा नहीं होता है। So pure substances can not be separated into other kinds of matter by physical processes. ठीक है, ये आप लोगों के लिए pure सब्सटेंसेस के क्या हो गए, कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए कि वो कैसे होते हैं, होमोजीनियस इन नेचर होते हैं। जो मैंने आपको सॉल्ट और सैंड का एग्जांपल दिया वो आगे के लिए था वैसे, बट आपको थोड़ा सा, अ, क्या कहते हैं उसको कॉन्सेप्ट की क्लैरिटी देने के लिए मैंने आपको अभी एग्जाम्पल दिया। Pure substances has definite set of properties, fix set of properties होता है and they can not be separated into other kinds of matter by physical process. ठीक है बच्चा, चलिए आगे चलते हैं। अब जैसे कि, जैसे कि मैं आप लोगों को ना दो टर्म्स देती हूं, एक है मेरे पास गोल्ड, क्या है मेरे पास, गोल्ड है, और एक मेरे पास है वाटर। ठीक है, गोल्ड का सिंबल आप जानते होंगे या मैं बता देती हूं, होता है AU, वाटर होता है H2O। तो दोनों pure सब्सटेंसेस ही हैं, बट गोल्ड में आप देखोगे भैया gold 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 gold, सिर्फ गोल्ड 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 के पार्टिकल्स हैं, बट वाटर जो है वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना है। समझ रहे हो, दोनों pure सब्सटेंसेस है बट दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस आ गया। तो इसीलिए depending on their chemical compositions pure substances को हम फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं बच्चा इनटू एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। तो आप समझ गए होंगे कि गोल्ड क्या है, गोल्ड एक एलिमेंट है, कंपाउंड क्या है, कंपाउंड जो है water is an example of a compound. दोनों pure सब्सटेंसेस ही हैं, बट pure सब्सटेंसेस को देखो हमने फर्दर क्लासिफाई कर रखा है इनटू एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स। तो ये वाली डेफिनेशन हमारी हो गई है। अब हम एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स पे आते हैं। ठीक है बच्चा, देखो अब एलिमेंट क्या होता है। ठीक है, A form of matter which cannot be broken down into simpler substances by chemical reactions because they are made up of only one kind of particles. बच्चा ऐसे देखो एलिमेंट्स क्या है, ऐसे सब्सटेंसेस, मैं तोड़ रही हूँ, तोड़ रही हूँ, तोड़ रही हूँ, मेरे पास एक गोल्ड की भैया, कोई गोल्ड की मेरे पास अंगूठी है, गोल्ड का सिक्का ले लो, गोल्ड की भैया ईंट ले लो, पैसा ही पैसा आएगा फ्यूचर में, ठीक है। तो हमने गोल्ड की ईंट ले ली, मैंने उसको तोड़ा, मुझे छोटे छोटे टुकड़े मिले, और तोड़ा गोल्ड ही मिला, और तोड़ा गोल्ड ही मिला, तोड़ती गई तोड़ती गई तोड़ती गई, मुझे केवल एक ही तरीके के पार्टिकल्स मिले, मुझे केवल गोल्ड के ही पार्टिकल्स मिले। ऐसा नहीं हुआ कि मैंने पांचवें छठी बार तोड़ा तो एकदम मिरेकल मिरेकल, देखो मैं तो सिल्वर का पार्टिकल यहाँ बैठा हूँ, मैं तो यहीं पर था हमेशा से, ऐसा नहीं होता। आप उसको तोड़ते जा रहे हो तोड़ते जा रहे हो, आपको एक ही तरीके के पार्टिकल्स मिल रहे हैं। It can not be broken into simpler substances, वो कोई नई चीज नहीं दे देगा तोड़ के, वो एक ही टाइप के पार्टिकल्स में टूटता रहेगा बिकॉज वो एक ही टाइप के पार्टिकल्स से मिलके बना है, ठीक है। तो ये हो गया हमारा एलिमेंट्स। गोल्ड में सिर्फ देखो गोल्ड के पार्टिकल्स, गोल्ड के पार्टिकल्स, ऐसा नहीं होगा कि बीच में कहीं घुस के कोई और पार्टिकल बैठा होगा, ऐसा नहीं होगा, केवल गोल्ड के पार्टिकल्स होंगे। कॉपर में केवल कॉपर के पार्टिकल्स, आयरन में केवल आयरन के पार्टिकल्स, ठीक है। तो ये हो गए हमारे एलिमेंट्स जो एक ही तरीके के पार्टिकल्स मिलके बने होते हैं। अब आ जाओ नेक्स्ट, देखो वाटर की बात करते हैं, ठीक है। वाटर वही है, जल ही जीवन है। तो वाटर जो है, वाटर है हमारा H2O, बचपन से जानते हैं। अब वाटर मिलके बना है हाइड्रोजन और ऑक्सीजन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलके पानी बनाते हैं। मतलब अगर मैं पानी का तोड़ दूं, अगर मैं पानी का हैया तोड़ दूं तो मुझे हाइड्रोजन और ऑक्सीजन मिलेगा। वाटर क्या था, H2O था, एक एंटिटी थी H2O, बट अगर मैंने वाटर को तोड़ दिया तो मुझे क्या मिला, सिंपलर सब्सटेंसेस मिले, हाइड्रोजन मिला, ऑक्सीजन मिला। तो जब वो टूटा तो सिंपलर सब्सटेंसेस में टूटा, तो इसीलिए वाटर एक एलिमेंट नहीं है, ठीक है। Water is not an element, वो एलिमेंट नहीं है क्योंकि एलिमेंट एक ही तरीके के पार्टिकल से मिलके बना होता है। अगर मेरे पास गोल्ड है तो इसमें ऐसे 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 सिर्फ गोल्ड के पार्टिकल्स होंगे, बट अगर मेरे पास वाटर है बच्चा तो वो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन से मिलके बना है, PURE सब्सटेंस वो भी है, बट एलिमेंट की कैटेगरी में नहीं आएगा, ठीक है। अब चलो आगे चलते हैं। अभी तक हमने क्या पढ़ा है, मैटर जो है pure substances, impure substances. Pure substances को हमने फर्दर क्लासिफाई करा इनटू एलिमेंट्स एंड कंपाउंड्स, और अभी हम एलिमेंट्स पढ़ रहे हैं, है ना। देखो ये फ्लो चार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, इसलिए मैंने स्टार्टिंग में ही बनवा दिया था। Matter, pure substances, pure substances में हम एलिमेंट्स पढ़ रहे हैं, पर एलिमेंट आखिरकार है तो मैटर ही ना। और भैया हम पढ़ चुके हैं पिछले चैप्टर में कि matter can be solid, liquid and gas, ठीक है। Matter can be solid, liquid and gas. तो आइए एक बार देख लेते हैं कि एलिमेंट सॉलिड में कौन से कौन से एलिमेंट्स आते हैं, मतलब सॉलिड स्टेट में कौन से कौन से एलिमेंट्स हैं, लिक्विड में, गैस में। तो अगर मैं सॉलिड स्टेट में एलिमेंट्स की बात करूं तो जैसे मेरे पास गोल्ड हो गया, मेरे पास सिल्वर हो गया, कॉपर हो गया, ठीक है, आयरन हो गया, ठीक है, एटसेट्रा। उसके बाद अगर मैं लिक्विड स्टेट में बात करूं तो लिक्विड स्टेट में मेरे पास रूम टेम्परेचर पे केवल दो एलिमेंट्स होते हैं जो लिक्विड हैं। फिर से रिपीट कर रही हूं, रूम टेम्परेचर पे लिक्विड स्टेट में केवल दो एलिमेंट्स एग्जिस्ट करते हैं जो कि हमारे क्या हैं, जो कि है मरकरी एंड ब्रोमीन। इससे पहले बच्चे बोले कि मैम हम गोल्ड को पिघला के भी तो लिक्विड बना सकते हैं, but I am talking about room temperature, ठीक है। और अगर हम गैस की बात करें तो गैस में हमारे पास ऑक्सीजन आ सकता है, नाइट्रोजन आ सकता है, ठीक है, हाइड्रोजन आ सकता है, एटसेट्रा। तो ये हमने एलिमेंट्स को डिस्कस कर लिया as solids, liquids and gases, ठीक है। चलिए अब आगे चलते हैं और अब हमने एलिमेंट्स को भी फर्दर क्लासिफाई कर रखा है। देख रहे हो वो फ्लो चार्ट आप लोगों के लिए कितना इंपॉर्टेंट है। अगर आपने उस फ्लो चार्ट को देख लिया तो आपका, आप ये समझ लो सेवेंटी परसेंट चैप्टर तो आपको फ्लो चार्ट में निपट जाता है, ठीक है। तो देखो क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट्स, एलिमेंट्स को हम फर्दर क्लासिफाई कर सकते हैं इनटू हमारे मेटल्स, इनटू हमारे नॉन मेटल्स एंड मेटलॉइड्स, ठीक है। चलो इनको समझते हैं। जैसे कि हम लोग बहुत अच्छे से जानते हैं भैया भगवान की बड़ी कृपा है, भर भर के हमारे पास एलिमेंट्स हैं, तो हमने उन एलिमेंट्स को अरेंज कर रखा है पीरियोडिक टेबल में। ये क्या है? ये हमारा पीरियोडिक टेबल है जिसको आप पढ़ेंगे भैया, पढ़ेंगे हायर क्लासेस में, बट पीरियोडिक टेबल कुछ नहीं है। Periodic table is simple rows and columns of elements को, एलिमेंट्स को रोज एंड कॉलम्स की फॉर्म में भैया अरेंज कर रखा है, वही है हमारा पीरियोडिक टेबल। और एलिमेंट्स में देखो अभी हमने पढ़ा एलिमेंट्स में आते हैं metals, non metals and metalloids. तो इस पीरियोडिक टेबल में हमारे पास मेटल्स भी होंगे, नॉन मेटल्स भी होंगे एंड मेटलॉइड्स भी होंगे। तो ये जो आपको पिंक पिंक दिख रहा है, पिंक पिंक, ये क्या है? ये हमारे सारे मेटल्स हैं। ये जो आपको येलो येलो से दिख रहे हैं ये आपके मेटलॉइड्स हैं, और ये जो आपको ब्लू में दिख रहे हैं ये आपके नॉन मेटल्स हैं। तो पीरियोडिक टेबल में एलिमेंट्स अरेंज्ड हैं रोज एंड कॉलम्स की फॉर्म में, और एलिमेंट्स में हमारे मेटल्स, नॉन मेटल्स, मेटलॉइड्स आते हैं। हमने मेटल्स को देख लिया, हमने नॉन मेटल्स को देख लिया एंड हमने मेटलॉइड्स को देख लिया, ठीक है। चलो आगे चलते हैं और भैया देखते हैं कि यार मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड से जरा थोड़ी और गुफ्तगू ही कर ली जाए, है ना भैया। क्या हाल चाल, हेलो, हाँ वार खाना खा के जाना, हाँ तो थोड़ी जान पहचान कर लो metals, non metals and metalloids से। तो सबसे पहले अगर हम मेटल्स की प्रॉपर्टीज डिस्कस करना शुरू करें तो मेटल्स क्या होते हैं? मेटल्स मेलिएबल होते हैं। मेलिएबिलिटी का क्या मतलब है? मेलिएबल होने का क्या मतलब है कि आप उनको पीट पीट के, पीट पीट के, हथौड़े से पीट पीट के एकदम चपटा कर सकते हो। उनकी क्या बना सकते हो? थिन शीट्स बना सकते हो। The property of metals to be beaten into thin sheets. तो मेलिएबल क्या है, मेलिएबिलिटी क्या है?
थिन शीट्स बन जाने की प्रॉपर्टी को मेलेबिलिटी कहते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल देखिए, गोल्ड, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर। हमारे घर एल्यूमिनियम फॉइल में खाना पैक होके आता है, है ना कि नहीं। चलो, मेटल्स आर डक्टाइल। डक्टाइल क्या होता है? The property of metals to be drawn into thin wires. Metal से हम पतली पतली वायर्स बना सकते हैं। हमारे घरों में जितनी भी वायरिंग वगैरह है उसमें कॉपर की वायर्स यूज होती हैं, ठीक है। गोल्ड, कॉपर, एल्यूमिनियम, सिल्वर, ये सब क्या है? मेटल्स हैं, डक्टाइल है। ये देखो पतली पतली हम क्या बना सकते हैं? वायर्स बना सकते हैं। तो डक्टाइल या डक्टिलिटी क्या हो गया? थिन वायर्स बनाने की प्रॉपर्टी। उसके बाद है metals are good conductors of heat and electricity. वो बहुत अच्छे कंडक्टर्स होते हैं किसके? हीट एंड इलेक्ट्रिसिटी के। भैया अभी हमने देखा कि कॉपर की वायर जो है हम घर पे इलेक्ट्रिकल सर्किट्स में यूज करते हैं, तो ये एम ही थोड़ी ना मन कर रहा था चलो यहाँ पे कॉपर की वायर लगा देते हैं, इलेक्ट्रिसिटी भी तो फ्लो होनी चाहिए उसमें से, तो यहाँ से आप देख सकते हैं। उसके बाद हमारे जो जनरली कॉपर के, एल्यूमिनियम के यूटेंसिल्स हैं, खाना बनता है, खाना बनने के लिए हीटिंग, भैया good conductor of heat and electricity, ठीक है। नेक्स्ट आगे चलो, मेटल्स आर सोनोरस। तो अगर आपने कभी देखा होगा पुराने ज़माने में, आजकल तो अलग टाइप की घंटी होती है, बट पुराने ज़माने ज़माने में स्कूल में जब पीरियड खत्म होता था तो घंटी बजती थी टंग टंग ऐसे वाली। अगर टेम्पल्स गए हो तो टेम्पल की भी बेल्स होती है, आप उसको ऐसे करोगे तो टंग, तो ये जो टंग की आवाज़ है ये क्या होता है? इसको बोलते हैं सोनोरस। तो सोनोरस का क्या मतलब है? To produce a ringing sound when struck. मतलब अगर आप मेटल्स को स्ट्रक करोगे, स्ट्राइक करोगे तो कैसी आवाज आएगी? टंग, एक रिंगिंग साउंड आएगी, ठीक है। तो मेटल्स आर सोनोरस। उसके बाद मेटल्स क्या होते हैं? मेटल्स होते हैं लस्ट्रस, माने बेटा चमका, एकदम चमक होती है उनमें, उनमें शाइन होती है। तो देखिए जैसे कि gold, aluminium, silver, gold silver वगैरह की क्या बनते हैं, उनकी ज्वेलरी बनती है क्योंकि उनमें चमक होती है। इसको देखा भैया फीका सा, और इसको देखो एकदम इनमें क्या है, चमक है। तो मेटल्स क्या हो गए? लस्ट्रस हो गए, ठीक है, ओके। अब नॉन मेटल्स की अगर हम प्रॉपर्टीज डिस्कस करें तो नॉन मेटल्स में क्या है? नॉन मेटल्स में हमने मेटल्स शब्द के आगे क्या लगा दिया है? नॉन लगा दिया है, नो लगा दिया है। तो मेटल्स की जितनी भी प्रॉपर्टीज हैं, अगर आप उन सारी प्रॉपर्टीज के आगे न न न न, ये तो स्टेप ही बन गया, न न न न लगा दो तो वो नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टीज बन जाएंगी। जैसे कि non metals are not malleable, they are brittle. Metals क्या थे? मेलिएबल थे, बट नॉन मेटल्स क्या है? दे आर नॉट मेलिएबल, आप इनकी शीट्स नहीं बना सकते, दे आर ब्रिटल। ब्रिटल का क्या मतलब होता है? टू क्रम्बल इनटू पीसेस, ये ऐसे चूरा चूरा हो जाते हैं, ठीक है। उसके बाद मेटल्स आर नॉट लस्ट्रस, इनमें चमक नहीं होती है। Then we have metals are not ductile, sorry Non metals are not lustrous, non metals are not ductile. Metals के आगे नो लगा तो नॉन मेटल बन गए, तो मेटल्स की प्रॉपर्टीज के आगे भी नो लगा दो। Then non metals are bad conductors of heat and electricity. Metals क्या थे? Good conductor of heat and electricity. तो नॉन मेटल्स क्या हो गए? Not good conductors of heat and electricity. तो not good को हमने बैड लिख दिया। फिर है non metals are not sonorous. तो अगर आपको लर्न करना है तो टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, टेंशन नहीं लेने का, आपको सिर्फ मेटल्स की प्रॉपर्टीज लर्न करनी है, उसके आगे नो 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 करना है, वो आपकी नॉन मेटल्स की प्रॉपर्टीज बन गई। ठीक है, चलो अब चलते हैं हम मेटलॉइड्स पे। मेटलॉइड्स बेचारा वो बच्चे की तरह जिससे मम्मी पापा उसके साथ में खड़े हैं और किसी तीसरे बंदे ने पूछ लिया किससे ज़्यादा प्यार करते हो, मम्मी से या पापा से, तो वो कहता है <laughs> मम्मी से भी पापा से भी। वैसे ही मेटल्स जो हैं, मेटल्स जो हैं they are intermediate, ये मेट, सॉरी मेटलॉइड्स जो हैं they are intermediate between metals and non metals. उनकी प्रॉपर्टीज जो हैं वो मेटल्स और नॉन मेटल्स के इंटरमीडिएट है। जैसे कि एग्जाम्पल देखो, जो हमारे मेटल्स होते हैं, metals are good conductors, right? Metals good conductors हैं। नॉन मेटल्स क्या है? नॉन मेटल्स हमारे बैड कंडक्टर्स हैं। बट जो मेटलॉइड्स होते हैं, मेटलॉइड्स आर कॉल्ड सेमीकंडक्टर्स। ठीक है, मेटलॉइड्स आर कॉल्ड सेमीकंडक्टर्स, ना गुड ना बैड, दे आर सेमीकंडक्टर्स, जिनको आप डिटेल में ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में पढ़ोगे। तो अभी तक आप, अभी के लिए आपको बस इतना ही जानना है कि मेटलॉइड जो है वो मेटल एंड नॉन मेटल के बीच में फंसे हुए हैं। They have properties which are in between, intermediate between भैया मेटल एंड नॉन मेटल, बीच में क्या है, मेटलॉइड्स हैं। एग्जाम्पल्स आपको लर्न करने हैं, इंपॉर्टेंट है, बोरॉन हो गया, सिलिकॉन, जर्मेनियम, आर्सेनिक। ठीक है, चलो अब, अब बच्चा चलते हैं आगे। और एक बात, जब भी हम अपना टॉपिक चेंज करेंगे हम एक बार अपने इस फ्लो चार्ट पे जरूर आएंगे। ठीक है, देखो हमने स्टार्ट करा था मैटर। मैटर की कहानी पूरी राम गाथा पढ़ चुके हैं पिछले लेक्चर में, डन है। pure सब्सटेंसेस हमने पढ़ लिया, उसके बाद हमने एलिमेंट्स पढ़ लिया क्या होता है, मेटल्स समझ लिया, नॉन मेटल्स समझ लिया, मेटलॉइड्स समझ लिया। तो अब किस पे, किसको पढ़ने की बारी है? जी हाँ, सही पकड़े हैं, अब पढ़ने की बारी है कंपाउंड्स को, कि आखिरकार भैया कंपाउंड्स क्या होते हैं। ठीक है, तो चलो अब चलते हैं आगे, है ना, वापसी आ जाए। हाँ, ये देखो कंपाउंड क्या है। A compound is a substance made up of two or more elements chemically combined together in a fixed proportion. Tension नहीं लेने का, no fear when Sania ma'am is here. इसमें हम एक एक टर्म को ध्यान से समझेंगे। पहले एक कंपाउंड ले लेते हैं, एग्जाम्पल ले लो, क्या मैंने वाटर ले लिया, ठीक है, H two O. A compound is a substance made up of two or more elements. Water बना होता है हाइड्रोजन से, वाटर बनता है हाइड्रोजन से एंड ऑक्सीजन से। तो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन हमने जस्ट अभी पढ़ा क्या है, दे आर एलिमेंट्स। तो a compound is made up of two और मोर एलिमेंट्स। इतना समझ आ गया। केमिकली कंबाइंड टुगेदर, ये नहीं भैया हाइड्रोजन ऑक्सीजन बस हेलो हाई नहीं है, इनके बीच में बॉन्ड है, केमिकली कंबाइंड हो रहे हैं, एम ही नहीं बस ठीक है हेलो हाई करके निकल लेना, इनके बीच में केमिकली केमिकल कॉम्बिनेशन है, केमिकली कंबाइंड है। अब आता है फिक्स प्रोपोर्शन का मतलब कि ma'am a compound is a substance made up of two or more elements chemically combined together, ठीक है। फिक्स प्रोपोर्शन का क्या मतलब होता है? फिक्स प्रोपोर्शन का मतलब होता है बच्चा कि अगर मैं पानी को नदी से लूं, तालाब से लूं, समुंदर से लूं, झरने से लूं, दुनिया के किसी भी कोने से पानी ले लूं, तो उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो है कि किस रेशियो में हाइड कितने रेशियो में हाइड्रोजन और ऑक्सीजन प्रेजेंट है, वो हमेशा वन इज टू एट ही होगा। ये वन इज टू एट कैसे आया मैं आपको बता देती हूँ, इसको हम डिटेल में चैप्टर थ्री में समझेंगे, आपको चैप्टर थ्री पढ़ते ही समझ आ जाएगा कि ये कैसे आया, बट मैं फिर भी बता देती हूँ कि मेरे पास एच टू ओ है, हाइड्रोजन के एक एटम का जो मास होता है वो वन यू होता है, यहाँ पे दो एटम्स प्रेजेंट है। ऑक्सीजन के एक एटम का मास सिक्सटीन यू होता है, यहाँ पे एक ही प्रेजेंट है, तो टू इज टू सिक्सटीन कट के क्या आ गया, वन इज टू एट आ गया। अगर ये नहीं भी समझ आया तो कोई बात नहीं, बस आपको ये देखना है कि वाटर चाहे मैं दुनिया के किसी भी कोने से ले लूं, उसमें हाइड्रोजन और ऑक्सीजन का जो रेशियो है वो हमेशा फिक्स्ड होगा, वन इज टू एट होगा। मैंने कहा चल यार, मैंने कहा चल ठीक है आज कुछ तूफानी करते हैं, वन इज टू एट नहीं, मैं ना क्या करती हूँ वन इज टू नाइन रेशियो ले लेती हूँ। मैं क्या करती हूँ वन इज टू एट की बजाय वन इज टू नाइन रेशियो ले लिया, तो भैया वक्त बदल जाएगा, हालात बदल जाएगा, पानी नहीं बनेगा, कुछ और बन जाए चाहे, पर पानी नहीं बनेगा। क्यों? क्योंकि वाटर को बनने के लिए फिक्स प्रोपोर्शन क्या है, वन इज टू एट। तो इतना समझ आ गया, a compound is a substance made up of two or more elements chemically combined together in a fixed proportion. अब एग्जाम्पल देखो, वही हमारा कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, सोडियम क्लोराइड हो गया, वाटर हो गया, एटसेट्रा। तो ये क्या थे हमारे कंपाउंड्स थे, two or more elements chemically combined together in a fixed proportion. And what do we mean by fixed proportion, ये मैं आपको समझा चुकी हूँ कि water is a compound made of two elements, hydrogen and oxygen, and उनका रेशियो क्या है, वन इज टू एट है। ठीक है, समझ आ गया। चलो आगे चलते हैं, और जैसे हमने एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज देखी थी वैसे ही अब कंपाउंड्स की कुछ प्रॉपर्टीज को डिस्कस कर लेते हैं।
Elements in a compound combine together chemically in a fix proportion. भैया जो डेफिनेशन है आधी प्रॉपर्टीज तो डेफिनेशन से ही निकल के आ जाती हैं। केमिकली कंबाइन करते हैं, फिक्स प्रोपोर्शन में कंबाइन करते हैं। The compounds can be separated into its constituents by chemical process. जैसे कि मैंने आपको अभी बताया था, पहले थोड़ी देर पहले बताया था कि वाटर को आप छान के हाइड्रोजन ऑक्सीजन अलग नहीं कर सकते, फिजिकल प्रोसेसेस से आप पानी को अलग नहीं कर सकते। पानी एक कंपाउंड है तो you can not separate the constituents of compounds by physical process, but chemical processes से आप उनको अलग अलग कर सकते हो। भैया मेरे पास पानी है, अगर मैंने एक केमिकल प्रोसेस लगाया जिसका नाम है इलेक्ट्रोलिसिस, जिसमें हम क्या करते हैं, बिजली बिजली पास कराते हैं, तो जो वाटर है वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स में टूट जाएगा और हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन हमें दे देगा। कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या होता है भैया, वाटर किससे मिलके बन रहा है, हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन से। तो हाइड्रोजन एंड ऑक्सीजन क्या है, वाटर के इंग्रेडिएंट्स हैं, वाटर बनाने के इंग्रेडिएंट्स हैं, उन्हीं को क्या बोला जाता है, कॉन्स्टिट्यूएंट <coughs> एलिमेंट्स बोला जाता है। <coughs> Sorry, the properties of compounds are very different from the constituent elements. इसको बच्चा ध्यान से समझते हैं। कह रहा है कि जो कंपाउंड की प्रॉपर्टीज हैं वो डिफरेंट है फ्रॉम their constituents. देखो मेरे पास है वाटर, वाटर क्या है, वाटर एक कंपाउंड है, ठीक है, वाटर एक कंपाउंड है। इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स क्या है, इसके कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं हाइड्रोजन और ऑक्सीजन। क्या कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं, हाइड्रोजन है और ऑक्सीजन है। तो ये कह रहा है कि जो कंपाउंड की प्रॉपर्टीज हैं, जो कंपाउंड की प्रॉपर्टीज हैं, they are different from the properties of the constituents. कैसे, देखो हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन एक कंबस्टिबल गैस है। हाइड्रोजन क्या है, हाइड्रोजन एक कंबस्टिबल गैस है, उसमें भैया आग लग सकती है, ठीक है। ऑक्सीजन क्या है, ऑक्सीजन जो है, ऑक्सीजन सपोर्ट्स कंबशन, वो क्या करता है, कंबशन को सपोर्ट करता है, ठीक है। एक मिनट, ठीक है, तो मैंने क्या बोला कि हाइड्रोजन जो है वो एक कंबस्टिबल गैस है और ऑक्सीजन क्या है, वो कंबशन को सपोर्ट करती है। बट भैया हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के मिलन से जो पानी बनता है ना, वो पानी जो है it puts out fire, it puts out fire. भैया जहां आग लगी हो वो आग को बुझा देता है। So it is a compound. Water क्या है, कंपाउंड है, and the properties of the compounds are very different from their constituent elements. तो वाटर एक कंपाउंड है और उसकी properties are very different from their constituent elements. एक और देखो, हाइड्रोजन क्या है? हाइड्रोजन गैस है। ऑक्सीजन क्या है? ऑक्सीजन एक गैस है। बट इन दोनों के मिलन से जो कंपाउंड बनता है वाटर, वो एक लिक्विड है। तो देख रहे हो, देख रहे हो, ये पॉइंट समझ आ गया कि नहीं आया? बहुत बढ़िया, ठीक है बच्चा। तो हमारे को कंपाउंड क्लियर हो गया है। तो अब बारी आती है हमारे को नेक्स्ट टॉपिक पे आगे बढ़ने की। हमने क्या देखा था, हमारे पास मैटर था, pure substances, impure substances. Pure substances को हमने फर्दर क्लासीफाई करा into elements and compounds. Pure substances पढ़ लिया, एलिमेंट पढ़ लिया, कंपाउंड पढ़ लिया, एलिमेंट में मेटल्स, नॉन मेटल्स, मेटलॉइड्स भी पढ़ लिए। तो अब भैया इसका करो साइड पे और अब जंप मार के आ जाओ इस तरफ, दैट इज अब हमारे को पढ़ना है इम्प्योर सब्सटेंसेस के बारे में। अब इम्प्योर सब्सटेंसेस को मिक्सचर भी कहा जाता है। तो देखो, a mixture is a substance which consists of two or more elements or compounds not chemically combined together. मतलब देखो, टू और मोर एलिमेंट्स और कंपाउंड्स, बट उनमें या कोई रिश्ता नाता नहीं है, वो बस वहां पे प्रेजेंट है, ठीक है। देखो एग्जाम्पल देखो, एयर हो गया, मिल्क, नमकीन, चाय, सैंड एटसेट्रा। इसको देखो हम कैसे समझेंगे। Let us suppose आप लोगों का स्कूल वाले ना आपको किसी पिकनिक पे लेके गए हैं, झूले वूले वाली जगह पे, अम्यूजमेंट पार्क में, बड़े सारे बच्चे स्कूल के जाएंगे। अब let us suppose कोई दूसरा स्कूल भी आ गया वहां पे, है ना। तो क्या होता है ना, कभी कोई बात हुई उस स्कूल वाले बच्चों से ना कुछ, बट ना एक अंदर से ना एक दुश्मनी सी आ जाती है। हाँ, तुम तो भैया अलग स्कूल के हो, लाइन में खड़े होते ना झूले के लिए, तो देख देख हमारी यूनिफॉर्म बेटर है, मतलब ऐसी ऐसी बातें, कोई लेना देना नहीं है, कोई मतलब एक ही जगह पे प्रेजेंट हो बट एक दूसरे से कोई लेना देना नहीं है, कोई केमिकल कॉम्बिनेशन नहीं है। Similarly mixture is a substance, two or more elements combined together not chemically, <laughs> ठीक है। एयर में, एयर में क्या है हमारे पास, गैसेस है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, कार्बन डाइऑक्साइड है, आर्गन है, बट भैया वो बस वहां पे है, कोई लेना देना नहीं, कोई बातचीत नहीं है उन लोगों के बीच में, ठीक है, कोई केमिकल कॉम्बिनेशन नहीं है। मिल्क हो गया, नमकीन हो गया, ये पंचरत्न हमारा नमकीन है, उसमें किशमिश डाल दी, पीनट्स डाल दिए, वो मटर से डाल दिए, पर वो बस वहां पे प्रेजेंट है। ये नहीं कि मैंने नमकीन को रात भर छोड़ दिया तो वो अगले दिन क्या बन गया, ड्राई फ्रूट्स ही बन गए, नहीं, ऐसा नहीं है, ठीक है, बस they are just present there. चाय हो गया, सैंड प्लस वाटर हो गया, तो ये सारे मिक्सचर के एग्जाम्पल्स हो गए। अब मिक्सचर को बच्चा हम दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं, that is homogeneous, homogeneous and heterogeneous, ठीक है। मिक्सचर को हम दो तरीके से क्लासिफाई कर सकते हैं इनटू होमोजेनियस एंड हेट्रोजेनियस। अब हमारा होमोजेनियस क्या होता है और हेट्रोजेनियस क्या होता है, ये मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ इसी लेक्चर में स्टार्टिंग में, बट अब हम इसको डिटेल में डिस्कस करते हैं। होमोजेनियस क्या होता है? होमोजेनियस एक ऐसा मिक्सचर होता है जिसमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है। आप देख सकते हो ये जो, अ, पिंक पर्पल से जो आपको सर्कल्स दिख रहे हैं वो ग्रीन वाले के साथ एकदम यूनिफॉर्मली मिक्सड है, यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है ना। Also there is no visible boundary of separation. क्या आपको ये ऐसे लाइन खींच सकते हो कि भैया ये देखो इस तरफ सारे पिंक पर्पल वाले हैं, इस तरफ ग्रीन वाले हैं? ऐसा नहीं है। तो हमारे होमोजेनियस मिक्सचर क्या है, उनमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है and there is no visible boundary of separation. आप देख नहीं सकते भैया, अगर मैंने नमक और पानी को मिक्स कर दिया तो क्या आपको नमक पानी को, नमक और पानी को मिक्स करो तो क्या आपको नमक दिखता है कि अरे ये बबुआ बैठा हुआ नमक? नहीं होता ना ऐसा। There is no visible boundary of separation, ठीक है। नेक्स्ट आ जाओ हेट्रोजीनियस में, यहाँ आपको देख के ही पता लग रहा है इसका उल्टा ही होगा, इसमें यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है तो इसमें नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन होती है। इसमें there is no visible boundary of separation, आप ऐसे विजिबली देख नहीं सकते, बट यहाँ पे क्या है देखो, there is a visible boundary of separation. तो आइए बच्चा इसको एग्जाम्पल से समझते हैं। Let us suppose मैंने आपके सामने रख दिए तीन ग्लास, ठीक है। एक में क्या है हमारे पास, एक में मेरे पास सॉल्ट वाटर है, एक में मेरे पास शुगर एंड वाटर है, ठीक है, और एक में मेरे पास क्या है, सैंड एंड वाटर है। तो सैंड एंड वाटर के केस में तो आप लोगों को आराम से दिख जाएगा भैया, आराम से सैंड अलग दिख रही होगी, पानी अलग दिख रहा होगा, और अगर ज़्यादा ध्यान से देखोगे ना तो रेत का एक एक दाना भी दिख जाएगा। तो वो क्या हो गया, एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर हो गया। एक तो उसमें नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन भी हो गई, प्लस एक विजिबल बाउंड्री ऑफ सेपरेशन आपको दिख रहे हैं कि हाँ ये रहा एक कॉन्स्टिट्यूएंट, ये रहा एक कॉन्स्टिट्यूएंट, ठीक है, ये रही रेत, ये रहा पानी। सॉल्ट वाटर और शुगर वाटर के केस में भैया पहले तो आप दूर से अगर आपको मैं बताऊं भी ना कि इसमें चीनी घोल रखी है या नमक घोल रखा है तो आपको पता भी नहीं लगेगा, बट अगर आपको मैं बता भी दूं तो आपको ये पता नहीं लग पाएगा कि नमक किस में है, चीनी किस में है। ये नहीं कि नमक के दाने दिख रहे, चीनी के दाने दिख रहे, नहीं, जब तक टेस्ट नहीं करोगे तब तक पता नहीं लगेगा। There is a uniform composition, there is no visible boundary of separation. नमक नहीं दिखेगा आपको अलग से, शुगर नहीं दिखेगी आपको अलग से। तो ये मेरे होमोजीनियस मिक्सचर हो गए। तो आइए अब जो है ये इनको समझते हैं, homogeneous mixture, heterogeneous mixture. Those mixtures in which the substances are completely mixed together and are indistinguishable from one another. क्या कहा? इनडिस्टिंग्विशेबल, पता नहीं कर सकते, यही तो बता रही हूँ इतनी देर से। They are called homogeneous mixtures. A homogeneous mixture has a uniform composition, ये भी मैंने आपको समझा दिया। It has no visible boundary of separation between the various constituents, ये भी आपको क्लियर कर दिया। एग्जाम्पल हो गया हमारा salt water, sugar water, tea. अब टी में क्या है भैया, पानी है, दूध है, अदरक अदरक मिला रखा है, चाय पत्ती है उसमें, चाय का वो मसाला है। <coughs> बट आपको जब चाय मिलती है एकदम सुनहरी सुनहरी कड़क कड़क सी चाय मिलती है, अलग अलग चीज़ें तो नहीं दिखती ना उसमें, तो ये भी क्या हो गया, होमोजीनियस मिक्सचर हो गया। हेट्रोजीनियस पे चलते हैं। Those mixtures in which the substances can be distinguished from one another. आप रेत को अलग से देख सकते हो, पानी को अलग से देख सकते हो, उनको हेट्रोजीनियस मिक्सचर्स बोलते हैं। Heterogeneous mixture does not have a uniform composition, perfect. It has a visible boundary of separation between the various constituents, ये भी आप लोगों को बता दिया। एग्जाम्पल सैंड एंड वाटर बताया, सैंड एंड सॉल्ट भैया रेत को और नमक को मिला तो आप लोगों को आराम से दिख जाएगा रेत कौन सी है, नमक कौन सी है। चीनी और नमक को भी मिला दो तो भी आपको चीनी का दाना अलग से दिख जाएगा, सॉल्ट का दाना अलग से दिख जाएगा, ठीक है।
ओके, चलो अब बच्चा आप लोगों को मैं एक क्वेश्चन दे रही हूँ जिसमें आप लोगों के सामने भैया क्या है, अदरक वाली चाय है, और जिनको कॉफ़ी पसंद है कॉफ़ी ले लो, बट ना चाय पीनी ना कॉफ़ी पीनी, बोर्नवीटा पियो और हॉर्लिक्स पियो अगर वो भी, भी आते हैं तो ठीक है, जो दूध पियो ठीक है। पर ये आपके सामने चाय है, कॉफ़ी है, और ये आपके सामने कॉर्नफ्लेक्स है विद मिल्क। तो आप लोगों को मैं फाइव सेकेंड्स दे रही हूँ, मुझे कमेंट्स में बताओ कि इन दोनों में से होमोजीनियस कौन सा है और हेट्रोजीनियस कौन सा है। चलो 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 चलो, फाइव फोर थ्री टू वन, समय समाप्त हुआ आपका। तो बच्चा अगर आंसर दिया है तो सही पकड़े हैं। करेक्ट आंसर क्या हुआ, होमोजीनियस हमारा ये वाला है, uniform composition, no visible boundary of separation. यहाँ देखो विजिबल बाउंड्री ऑफ सेपरेशन, भैया कॉर्नफ्लेक अलग से दिख रहे, दूध अलग से दिख रहा, तो ये हमारा क्या है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर है, ठीक है। अब आगे चलते हैं और अब हमारे को बच्चा पार्टी पढ़ने हैं तीन टर्म्स, मिक्सचर में तीन टर्म्स पढ़नी है, that is solution, suspension and colloids. बहुत सिंपल है, कोई घबराने की बात नहीं है, no fear when Sania ma'am is here. सारे टर्म्स को इनमें हमें जो जो पढ़ना है उनको अच्छे से समझते हैं। चलो सॉल्यूशन क्या है? A solution is a homogeneous mixture of two और मोर सब्सटेंसेस। मिक्सचर तो हमारे को पता है क्या होता है, होमोजीनियस मिक्सचर को क्या बोलते हैं, सॉल्यूशन बोलते हैं। एग्जाम्पल देखो, salt and water, salt and water is a mixture, but वो एक होमोजीनियस मिक्सचर है, आप उसमें पता नहीं कर सकते कि भैया नमक कहाँ गया, होमोजीनियस है तो सॉल्यूशन बन गया। अगर हम बात करें एरेटेड ड्रिंक्स की, उनमें क्या होता है, गैस इन लिक्विड होता है, ये भी क्या है, सॉल्यूशन है। एयर में क्या है भैया, ऑक्सीजन, नाइट्रोजन, कार्बन डाइऑक्साइड सब प्रेजेंट है, बट क्या आपको कमरे में हवा अगर घुसो तो दिख रही होती है, अरे ऑक्सीजन दीदी बैठी, नमस्ते नाइट्रोजन भैया, ऐसे तो नहीं होता ना, एक यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है, पता ही नहीं लगता कौन सी चीज़ कहाँ पे है। तो ये क्या हो गए, होमोजेनियस मिक्सचर सॉल्यूशन हो गए। यहीं से एक और बेटा बात आती है, बच्चों को ना बड़ी गलतफहमी होती है कि सॉल्यूशन माने क्या, सॉल्यूशन माने कि अगर मैंने नमक को पानी में घोल दिया सॉल्यूशन बन गया, मैंने शुगर को पानी में घोल दिया सॉल्यूशन बन गया। मतलब जनरली बच्चों को ये लगता है कि अगर मैं सॉलिड को लिक्विड में मिला रही हूँ तो वो मेरा सॉल्यूशन है, वो भी सॉल्यूशन है, बट सिर्फ यही सॉल्यूशन नहीं होता। सॉल्यूशन हमारे पास बहुत तरीके के होते हैं। देखो सॉल्ट एंड वाटर हो गया, solid and liquid. Aerated drinks की अगर हम बात करें, पेप्सी, मिरिंडा, फैंटा, ये सारी जो है, कोका कोला, ये सब क्या है हमारा गैस हो जा, गैस इन लिक्विड। एयर में हमारे पास गैस इन गैस है, iodine in tincture of iodine में आयोडीन इन अल्कोहल है, और सॉलिड इन सॉलिड के भी सॉल्यूशंस होते हैं जिनको अलॉय बोलते हैं, अभी हम उनको आगे डिस्कस करेंगे। तो ये तो पूरी रामगाथा थी किसकी, सॉल्यूशन की। सॉल्यूशन में हमारे को, हमारे सॉल्यूशन में दो कंपोनेंट्स होते हैं जो हमें पढ़ने हैं, वो होते हैं बच्चा पार्टी सॉल्यूट and solvent. ठीक है, अगर आप इसको बस ऐसे समझ लो कि मेरे पास पानी का एक ग्लास है जिसमें मैंने एक चम्मच नमक डाल दिया, तो जो चीज़ मैं डाल रही हूँ, जो चीज़ जो है मैं डिसॉल्व कर रही हूँ वो मेरा हो गया सॉल्यूट, जिसमें डिसॉल्व कर रही हूँ वो मेरा हो गया सॉल्वेंट। तो इस केस में मेरा नमक क्या हो गया, सॉल्यूट हो गया, और पानी क्या हो गया, सॉल्वेंट हो गया। अब देखो सॉल्यूट क्या है, it is that component of the solution. Solution के दो कंपोनेंट्स हैं, it is that component of the solution in which the other component is dissolved. ठीक है, तो ये हो गया हमारा सॉल्यूट। सॉरी यहाँ उल्टा हो गया, that component of a solution, यहाँ सॉरी इन द, हाँ यहाँ उल्टा हो गया बच्चा, ये सॉल्वेंट है और ये सॉल्यूट की डेफिनेशन है। ठीक है, सॉल्यूट क्या है, that component of solution which is dissolved in the solvent. ठीक है, जिसको घोला जाता है वो सॉल्यूट है, जिसमें घोला जाता है वो सॉल्वेंट है। It is that component of the solution in which the other component is dissolved. तो अगर मैंने पानी और नमक लिया, मैंने एक ग्लास पानी में एक चम्मच नमक डाल दिया, तो जो मैं डिसॉल्व कर रही हूँ, that component which is dissolved is the solute, that component in which the other component is dissolved, पानी में नमक घुल रहा है वो क्या हो गया, सॉल्वेंट हो गया। तो जनरली बच्चा हम ये कह सकते हैं कि जो सॉल्यूट होता है वो जनरली हमारा लेस इन क्वांटिटी होता है, सॉल्यूट हमारा जनरली लेस इन क्वांटिटी होता है और सॉल्वेंट जो है हमारा जनरली ग्रेटर इन क्वांटिटी होता है। ठीक है, ग्रेटर इन क्वांटिटी, मेरे पास एक चम्मच नमक था और इतना सारा पानी था। क्लियर हो गया, सॉल्यूट और सॉल्वेंट समझ आ गया? तो जल्दी से मेरे को कमेंट में बता दो यार। ठीक है, चलो अब बढ़ते हैं आगे और आते हैं अलॉयज। मैंने जस्ट आपको बताया कि हम अभी अलॉयज डिस्कस करेंगे, तो देखो क्या होता है। Alloys are mixtures of two or more metals और a metal and a non metal and can not be separated into their components by physical methods. Ma'am ये डेफिनेशन तो कहीं सुनी सुनी लग रही है। Mixture of two or more metals और मेटल एंड नॉन मेटल, मतलब हमने चीजों को मिक्स कर दिया and they can not be separated by physical methods. Ma'am ये तो हमने जस्ट कंपाउंड में पढ़ा था कि कंपाउंड्स में हम फिजिकल मेथड से सेपरेट नहीं कर सकते, तो आप अलॉयज को मिक्सचर क्यों बोल रहे हो? देखो देखो बच्चा बाटी, मिक्सचर क्या होता है? मिक्सचर वो होता है in which two or more substances are present, in which two or more substances are present, ठीक है, mixture in which two or more substances are present, not chemically combined, chemically combined नहीं है, not chemically combined. उसके अलावा मिक्सचर क्या होता है, mixture can have variable composition, mixture में वेरिएबल कॉम्पोजिशन हो सकती है। ठीक है, मैं पहले प्रॉपर्टीज लिख रही हूं फिर आपको एक्सप्लेन करूंगी। उसके बाद क्या है, mixture can have variable composition, it shows the properties of its constituents and can be separated by physical methods. बच्चा ये हमारे पास मिक्सचर के कैरेक्टरिस्टिक्स हैं। पहला कहता है टू और more substances are present not chemically combined. भैया अगर मैंने काजू किशमिश ले लिया तो उसमें काजू है, किशमिश है, टू और मोर एलिमेंट्स हैं, but they are not chemically combined. ये नहीं कि मैं उसको रात भर छोड़ दूंगी तो अगले दिन वो पिस्ता बन जाएगा, ना वही ना, काजू किशमिश ही रहेगा, not chemically combined. Then we have variable composition. अगर मेरे पास दो काजू और दस किशमिश है तो भी वो काजू किशमिश का मिक्सचर है, अगर मेरे पास पचास काजू और दस किशमिश है तो भी काजू किशमिश का ही मिक्सचर है। तो it can have variable composition. It shows the property of its constituents. काजू किशमिश का मिक्सचर है तो काजू का टेस्ट भैया अलग आएगा, किशमिश का टेस्ट अलग आएगा, वो अलग बात है, दोनों साथ में बढ़िया लगते हैं, but a mixture shows the properties of its constituents. Can be separated by physical methods. काजू को मैं ऐसे ऐसे करके अलग कर सकती हूँ, किशमिश अलग हो गई, काजू क्या हो गया, अलग हो गया। तो mixture can be separated by physical methods. तो ये हमारे जो कैरेक्टरिस्टिक्स हो गए वो किसके हो गए, मिक्सचर के हो गए। अब अलॉय क्या कहता है, alloy are mixtures of two और more metals और a metal and a non metal can not be separated into their components by physical methods. बच्चा वो सिर्फ ये वाली प्रॉपर्टी को फॉलो नहीं कर रहा है, उसके अलावा ये सबको तो कर रहा है ना, चार में से एक को नहीं कर रहा, तीन को कर रहा है, तो भैया क्या हुआ, मिक्सचर ही हुआ। देखो can not be separated into the components of physical methods, एक को फॉलो नहीं कर रहा, but still an alloy is considered a mixture because it shows the property of its constituents and can have variable composition. वो अपने कॉन्स्टिट्यूएंट्स की प्रॉपर्टीज भी शो कर सकता है, वेरिएबल कॉम्पोजिशन भी उसमें हो सकती है। देखो brass is a mixture of approximately, approximately भैया पानी में वन इज टू एट ही चाहिए, नहीं तो वक्त बदल गया, हालात बदल गया, कुछ भी बदल गया, सब बदल गया, पानी बदल गया, ठीक है। बट यहाँ पे अप्रोक्सीमेटली मतलब तीस का थर्टी वन परसेंट भी हो सकता है, सेवेंटी का सिक्सटी नाइन परसेंट भी हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे वेरिएबल कॉम्पोजिशन भी हो सकती है। And an alloy is considered a mixture because it shows the properties of its constituents. तो वो जो है ये प्रॉपर्टीज फॉलो करता है, इसीलिए अलॉय को मिक्सचर बोला जाता है। क्लियर है, समझ आ गया, बहुत बढ़िया। चलो आगे चलते हैं। अब देखो properties of solution, suspension and colloids. तो बच्चा पार्टी मैं आपको सॉल्यूशन, सस्पेंशन और कोलॉइड जो है ना ये एक टैबुलर फॉर्म में कराऊंगी, बट I guarantee you पूरा सॉल्यूशन, पूरा सस्पेंशन और पूरा कोलॉइड जो है वो क्लियर हो जाएगा, ठीक है। तो एक बार जो है बढ़िया सी लाइन खींच लेते हैं, ठीक है, ऐसे लाइन खींच लेते हैं। ये हमारी सॉल्यूशंस के लिए लाइन हो गई, ठीक है, और एक और कर लेते हैं, ठीक है, बढ़िया सी बना दी है मैम ने। ओके, सबसे पहले हम बात करते हैं बच्चा टाइप की। तो सॉल्यूशन क्या होते हैं, हमने जस्ट पढ़ा कि सॉल्यूशंस जो होते हैं they are homogeneous in nature. इनकी टाइप कैसी होती है, होमोजीनियस होते हैं। सस्पेंशंस क्या होते हैं बच्चा, सस्पेंशंस ना हेट्रोजीनियस इन नेचर होते हैं। सस्पेंशन का आप एग्जांपल देखो, sand and water, that is a suspension. Suspension में क्या होता है, वो एक हेट्रोजीनियस मिक्सचर है जिसमें पार्टिकल्स जो है ना वो सस्पेंडेड रहते हैं। अगर आप कभी सैंड को पानी में घोलो तो आपको देखेगा सैंड ना ऐसे ऐसे अगर एकदम घुमाओगे ना तो ऐसे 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 सैंड घूमती रहती है, सस्पेंडेड रहती है, है ना, और हमारे को दिख भी रही है, नॉन यूनिफॉर्म कॉम्पोजिशन है, विजिबल बाउंड्री ऑफ सेपरेशन है। तो सस्पेंशन क्या होते हैं, हेट्रोजीनियस इन नेचर होते हैं। कोलॉइड्स की अगर हम बात करें तो कोलॉइड भैया देखने में होमोजीनियस लगते हैं कि हाँ भैया होमोजीनियस है, but actually they are heterogeneous in nature. कैसे होते हैं, हेट्रोजीनियस इन नेचर होते हैं, धोखा देते हैं कोलॉइड्स, देखने में कुछ और बट नेचर इनका कुछ और होता है। जैसे हमारे मेटलॉइड्स बीच में फंसे हुए थे ना, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स के, वैसे ही बेचारा कोलॉइड्स भी जो है सॉल्यूशन और सस्पेंशन के बीच में फंसा हुआ है। कुछ प्रॉपर्टी सॉल्यूशन की शो करता है, कुछ सस्पेंशन की शो करता है। आइए देखते हैं। Then we have size of particle. Solution में बेटा जो पार्टिकल्स का साइज होता है वो बहुत ही ज्यादा क्या होता है, छोटा होता है। देखो लेस देन वन नैनोमीटर, सॉल्यूशन में पार्टिकल्स का साइज बहुत छोटा होता है, इसलिए हम उन्हें देख नहीं पाते। और नैनोमीटर क्या है, वन नैनोमीटर is equal to ten की पावर माइनस नाइन मीटर, यानी कि वन अपॉन टेन की पावर, चलो इसको अच्छे से मैं यहाँ डिस्कस करती हूँ। One nanometre is equal to ten की पावर माइनस नाइन मीटर, जिसको हम वन अपॉन टेन की पावर नाइन मीटर लिख सकते हैं, यानी कि वन अपॉन एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, मतलब बच्चा अगर मैं इस लाइन के, अगर मैं इस लंबी सी लाइन के इतने इतने पीसेस कर दूं, टेन की पावर नाइन पीसेस कर दूं, तो जो उसमें से एक पीस होगा ना वो है मेरा वन नैनोमीटर। इतनी छोटी टर्म होती है, इतनी छोटी जो है ये साइज होता है, ठीक है। तो सॉल्यूशन में जो पार्टिकल्स का साइज है it is less than one nanometre. Suspension में पार्टिकल्स का साइज क्या होता है, ग्रेटर देन हंड्रेड नैनोमीटर, बड़े होते हैं इसलिए हमारे को नेकेड आई से दिख जाते हैं। हमारे को सैंड गुली हुई भैया बढ़िया से दिखती है, चौक एंड वाटर चौक जो है चूरा बढ़िया से दिखता है हमारे को, और वही हमारे कोलॉइड्स फंसे हुए हैं बीच में, तो इनके जो पार्टिकल का साइज होता है वो हमारा in between one nanometre to hundred nanometre होता है, ठीक है। अब आते हैं टिंडल इफेक्ट। टिंडल इफेक्ट को अभी हम आगे डिस्कस करेंगे, बट आप ये देख लीजिए कि सॉल्यूशंस टिंडल इफेक्ट शो नहीं करते, सस्पेंशन शो करते हैं और कोलॉइड्स शो करते हैं। क्या होता है टिंडल इफेक्ट? घबराने का नहीं, टेंशन लेने का नहीं, देने का किसको, मैम को, क्योंकि मैम आपकी टेंशन दूर कर देगी, ठीक है।
Then we have stability. बच्चा अगर मैं नमक को पानी में घोल दूं, एक घंटे बाद, दो घंटे बाद, तीन घंटे बाद, अगर मैं एक दिन बाद भी आऊंगी तो क्या होगा, नमक नीचे नहीं बैठेगा। एक बार जो मैंने कमिटमेंट कर दी उसके बाद में अपने आप की भी नहीं सुनता, नमक घुल गया तो घुल गया। तो क्या है, सॉल्यूशन में पार्टिकल्स सेटल डाउन नहीं होते हैं। सॉल्यूशन क्या होता है, स्टेबल होता है, ठीक है। अगर एक बार सॉल्यूशन बन गया तो उसके पार्टिकल्स नीचे नहीं बैठेंगे। बट सस्पेंशन की अगर हम बात करें, मैंने पानी में क्या कर दिया, सैंड को घोल दिया, भैया एक घंटा तो छोड़ो, मैं दस मिनट बाद देखूंगी ना सैंड जो है वो नीचे जाके बैठ गई, बैठ गई होगी, तो पार्टिकल्स सेटल डाउन। तो इसलिए सस्पेंशन क्या होता है, अनस्टेबल है। और जो मेरा कोलॉइड होता है, कोलॉइड में भी पार्टिकल्स बच्चा नीचे जाके नहीं बैठते हैं, इसलिए कोलॉइड स्टेबल। देख रहे हो कुछ प्रॉपर्टी सॉल्यूशन की शो कर रहा है, कुछ जो है सस्पेंशन की शो कर रहा है। उसके बाद हम आते हैं फिल्ट्रेशन पे। भैया अगर मैंने नमक और पानी को घोल दिया तो अगर मैं उसको छन्नी से पास कराऊंगी, फिल्टर पेपर से पास कराऊंगी तो नमक ऊपर नहीं रहेगा, क्योंकि पार्टिकल्स इतने छोटे हैं वो पास कर जाते हैं, तो फिल्ट्रेशन से हम सेपरेट नहीं कर सकते। बट अगर मैं सस्पेंशन की बात करूँ, मैंने रेत को पानी में घोल रखा है, भैया अगर मैंने फिल्ट्रेशन कर दी तो ऊपर रेत नीचे पानी, ठीक है, बीच बन जाएगा पूरा अपना। तो यहाँ पे फिल्ट्रेशन से सेपरेट हम कर सकते हैं, और कोलॉइड्स में हम फिल्ट्रेशन से तो सेपरेट नहीं कर सकते, बट एक टेक्निक होती है सेंट्रीफ्यूगेशन, उसकी हेल्प से जो है हम सेपरेशन कर सकते हैं। तो बच्चा ये था आपका जो है सॉल्यूशन, सस्पेंशन एंड कोलॉइड्स। जल्दी से मुझे कमेंट से बता देना कि क्या आपको सॉल्यूशन, सस्पेंशन और कोलॉइड समझ आया कि नहीं आया। देख लो एक बार, इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ले लिया फिर स्क्रीनशॉट, चलो बहुत बढ़िया। तो ये था बेटा solution, suspension and colloids. But एक बार हम फिर भी ना कोलॉइड्स को थोड़ा सा अलग से फिर से पढ़ लेते हैं। हमने सॉल्यूशंस पढ़ लिया, हमने सस्पेंशन देख लिया क्या होता है, हेट्रोजीनियस मिक्सचर है जिसमें सस्पेंडेड रहता है, पार्टिकल का साइज हमने देख लिया, हमने ये देख लिया टिंडल इफेक्ट शो करता है कि नहीं शो करता, स्टेबिलिटी देख ली एंड फिल्ट्रेशन वाला टॉपिक भी पढ़ लिया। एक बार आइए बच्चा कोलॉइड्स को भी देख लेते हैं, ठीक है। अब कोलॉइड्स क्या है? A mixture in which particles of a substance are distributed evenly throughout the solution. अब आपको समझ आया होगा कि मैंने क्यों कहा कि भैया कोलॉइड देखने में होमोजीनियस लगता है, बट होता क्या है, हेट्रोजीनियस होता है। क्यों? क्योंकि they are distributed evenly throughout the solution. तो देखने में क्या है, homogeneous, but But particles of a colloid are larger than that of solution but smaller than those of suspension. Just हमने देखा. Therefore, a colloid appears to be homogeneous but is actually heterogeneous in nature. Colloid क्या है, धोखेबाज है, लगता कुछ है, बाहर से प्यारा अंदर से नहीं आ रहा, बाहर से लगता है कुछ और अंदर से कुछ और, दिखने में होमोजीनियस बट वैसे क्या है, हेट्रोजीनियस इन नेचर है, ठीक है। तो अब देखिए जैसे हमारे सॉल्यूशन में दो कंपोनेंट्स थे, सॉल्यूशन में मेरे कौन से दो कंपोनेंट्स थे, आई हैड सॉल्यूट एंड मेरे पास सॉल्वेंट था, राइट। वैसे ही मेरे पास कोलॉइड में क्या रहता है मेरे पास, कोलॉइड में भी दो कंपोनेंट्स रहते हैं, disperse phase and dispersion medium. Simple सा है बेटा, जो सॉल्यूट लाइक कंपोनेंट होता है ना कोलॉइड का, क्या कहा मैंने, कोलॉइड का जो सॉल्यूट जैसा कंपोनेंट होता है उसको डिस्पर्स्ड फेज बोलते हैं, और वो जो डिस्पर्स्ड फेज जिसमें डिस्पर्स्ड है, मतलब सॉल्वेंट जैसी जो चीज है ना, समझ रहे हो, वो क्या हो गया हमारा डिस्पर्जन मीडियम हो गया। सेम सेम ही कॉन्सेप्ट होते हैं यार, घबराने की बात नहीं होती है। तो ये हमारा डिस्पर्स फेज है और हमारा डिस्पर्जन मीडियम है। अब जैसे हमने बहुत सारे सॉल्यूशन सस्पेंशन में एग्जाम्पल्स देखे, तो मैम कोलॉइड का तो एग्जाम्पल दो, तो ये आप लोगों के सामने कोलॉइड्स के एग्जाम्पल है। ये रहा disperse phase, this is the dispersion medium. बोलते क्या है उस टाइप को, क्या बोलते हैं, एंड then examples. देखो अगर मैंने लिक्विड को गैस में डिस्पर्स कर दिया है तो उसे एरोसोल बोलेंगे। एग्जाम्पल देखो फॉग, क्लाउड, मिस्ट, है ना। कभी आप धुंध में, मिस्ट में कभी आप चलो ना, तो आपको क्या लगता है, आपको ना ऐसे अपने हाथ पे लगता है थोड़ी थोड़ी नमी आ गई है। क्यों? क्योंकि liquid is dispersed in gas. Then we have solid in gas, उसको भी एरोसोल बोलते हैं। स्मोक वगैरह हो गया, ठीक है, ऑटोमोबाइल का एग्जॉस्ट हो गया, उसमें क्या है, solid is dispersed in gas. Gas in liquid foam हो गया, शेविंग क्रीम अपना आपके पापा दादा वगैरह यूज करते हैं। लिक्विड इन लिक्विड को इमल्शन बोलते हैं, मिल्क फेस क्रीम। एंड ऐसे करके जो है आप इस टेबल को देख सकते हैं। और ये आपके सारे क्या है, एग्जाम्पल्स ऑफ कोलॉइड्स है। भैया पेपर में कोई भी आ जाएगा कि बताओ हमारा फोम क्या है, तो आप कहोगे it is foam का ही टाइप है एंड गैस एंड सॉलिड है, तो आपको कुछ भी दे सकता है। तो आपको ये टेबल जो है बच्चा लर्न करना है, ठीक है। उसके बाद चलते हैं आगे और टिंडल इफेक्ट देखते हैं कि क्या होता है। अभी हमने पीछे देखा ना कि सॉल्यूशंस टिंडल इफेक्ट शो नहीं करते, सस्पेंशंस एंड कोलॉइड्स शो करते हैं। तो क्या होता है, Scattering of a beam of light by a medium containing suspended particles is called Tyndall effect. Is called Tyndall effect after the name of the scientist which was discovered. Tyndall effect can also be observed when a fine beam of light enters a room through a small hole. This happens due to the scattering of light by the particles of dust and smoke in air. हमने देखा होगा भैया, अगर कभी कोई अंधेरा सा कमरा होता है तो उसमें खिड़की में से ऐसे एक ना लाइट की बीम आ रही होती है जो हमें दिख रही होती है। तो हम जानते हैं कि हवा में ना छोटे छोटे ऐसे डस्ट पार्टिकल्स सस्पेंडेड होते हैं। आपने कभी ना कभी देखा होगा वो जो बीम ऑफ लाइट होती है ना, आपको उसमें वो डस्ट पार्टिकल्स दिखेंगे जरूर। अब ये जो डस्ट पार्टिकल्स होते हैं ना, ये क्या करते हैं, ये लाइट को स्कैटर करते हैं। ध्यान से देखो, मैंने बोला सॉल्यूशंस जो है वो टिंडल इफेक्ट शो नहीं करते। लेट अस सपोज मेरे पास एक टॉर्च है, ठीक है, मेरे पास एक टॉर्च है, इसमें से लाइट निकल रही है। अब सॉल्यूशंस के पार्टिकल्स बच्चा इतने छोटे होते हैं, सॉल्यूशन के पार्टिकल्स जो है इतने छोटे होते हैं कि जब उन पे लाइट पड़ती है भैया, दे हैव नो दम, दे आर नॉट सिंघम, उनमें इतना दम है ही नहीं कि वो लाइट को स्कैटर कर सके। लाइट स्कैटर नहीं हुई, हमारी आंखों में नहीं जाएगी, लाइट का पाथ जो है वो नहीं दिखेगा।
But on the other hand, on the other hand अगर मेरे पास कोई सॉल्यूशन, सॉरी सस्पेंशन है या कोलॉइड्स हैं, अब सस्पेंशन और कोलॉइड्स में जो पार्टिकल्स का साइज होता है वो ऑब्वियसली सॉल्यूशन से तो बड़ा ही होता है। अब सस्पेंशन के पार्टिकल्स में है धम, सॉरी सस्पेंशन के पार्टिकल्स में है दम और ये है सिंगम, ठीक है। तो सस्पेंशन के पार्टिकल्स में, कोलॉइड्स के पार्टिकल्स में दम है, जब लाइट इन पे पड़ती है ये उसको क्या कर देते हैं, स्कैटर कर देते हैं, ये लाइट को स्कैटर कर देते हैं, ये लाइट को स्कैटर कर देते हैं। और जब ये स्कैटर्ड लाइट जो है हमारी आंखों में जाती है तो हमें लाइट का पाथ जो है दिखने लगता है। देखो Tyndall effect can also be observed when sunlight passing through the canopy of a dense forest. In the forest mist, अभी हमने देखा मिस्ट क्या था, कोलॉइड था, कोलॉइड टिंडल इफेक्ट शो करते हैं। तो जब उन पर सनलाइट पड़ती है लाइट को स्कैटर करते हैं और हमारे को ऐसी ऐसी किरणें देखने को मिलती हैं, ठीक है। तो ये आप लोगों के लिए बहुत अच्छी फिगर है जिससे आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पे लाइट पास कराई, सॉल्यूशन ने टिंडल इफेक्ट शो नहीं करा, यहाँ के पार्टिकल्स इतने छोटे हैं कि वो लाइट को स्कैटर नहीं कर पाए, ठीक है, लाइट को स्कैटर नहीं कर पाए। बट कोलॉइड के केस में पार्टिकल्स बड़े हो गए, सस्पेंशन के केस में और बड़े हो गए, तो उन्होंने इतना दम रखा, दे हैव दम, they are Singham, तो उन्होंने लाइट को स्कैटर करा और उसका पाथ जो है विजिबल हो गया, ठीक है, क्लियर है, टिंडल इफेक्ट भी समझ आ गया। तो क्या आपको इसी से क्या आपको इसी से ये वाला टेबल क्लियर हो गया कि टिंडल इफेक्ट क्या था और size of particle, stability, filtration, ये पूरा टेबल क्लियर हो गया। तो इसी से आपका सॉल्यूशन, सस्पेंशन और जो कोलॉइड्स है वो क्या होता है, खत्म होता है ये टॉपिक, ठीक है। तो अब बच्चा हम आगे चलते हैं और पढ़ते हैं एक अच्छा और इंटरेस्टिंग टॉपिक जो कि है difference between mixture and compounds. देखिए मैंने आपको क्या बोला, compound contains two और मोर एलिमेंट्स, ठीक है, mixture contains two और मोर एलिमेंट्स। तो भैया आखिरकार कंपाउंड और मिक्सचर में फिर डिफरेंस क्या है, अंतर क्या है? कंपाउंड में भी टू और मोर एलिमेंट्स हैं, मिक्सचर में भी टू और मोर एलिमेंट्स हैं, तो इन दोनों में डिफरेंस क्या है? डिफरेंस मैं बताती हूँ। कंपाउंड और एलिमेंट दोनों, सॉरी कंपाउंड और मिक्सचर दोनों में टू और मोर एलिमेंट्स हैं, बट कंपाउंड्स में वो एलिमेंट्स केमिकली कंबाइन होते हैं और मिक्सचर में वो एलिमेंट्स सिर्फ वहां पे हैं भैया, मुसीबत के मारे कोई केमिकल कंबाइन नहीं करते हैं वो। तो देखो एलिमेंट्स और मिक्सचर क्या है, एलिमेंट्स और कंपाउंड जस्ट मिक्स, बस मुसीबत के मारे वहां पे हैं, to form a mixture and no compound is formed. अगर मेरे पास ये पंचरत्न नमकीन है बच्चा, तो ये देखो ये रही मूंगफली, ये रे मटर, ये रही अजीब सी चीज, ये भी कोई और, ये लंबा लंबा लच्छा जो भी है व्हाटएवर, ठीक है, ये बस यहाँ प्रेजेंट है भैया। ऐसा नहीं है कि मैंने ये पंचरत्न को रात भर छोड़ दिया तो अगले दिन सुबह उठे तो इसकी खीर बन गई ना, ये सिर्फ यहाँ पे प्रेजेंट है, दे जस्ट मिक्स टुगेदर।
On the other hand elements combine together chemically to form new compounds. Hydrogen और ऑक्सीजन केमिकली कंबाइन होके क्या बनाते हैं? आज ब्लू है पानी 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 पानी, ठीक है, <laughs> क्लियर है? ओके नेक्स्ट देखो, अ मिक्सचर हैज वेरिएबल कॉम्पोजिशन। यार अगर मैं इस पंचरत्न नमकीन में मूंगफली ज़्यादा डाल दूं, ये मटर कम डाल दूं, ऊपर नीचे कर दूं तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। बट अगर मैंने पानी में ऊपर नीचे कर दिया ना, वन इस टू एट की बजाय कुछ और भी कर दिया, तो पता है ना तुम्हें क्या होगा, तो इसलिए इनकी फिक्स्ड कॉम्पोजिशन होती है। ओके, नेक्स्ट है हमारे पास a mixture shows the properties of its constituents. ये भी मैंने अभी आपको सारे पॉइंट्स पीछे बताए थे, मुझे इसका टेस्ट अलग आएगा, इसका अलग आएगा। काजू किशमिश की बात करूँ तो उसमें भी मेरे को अलग अलग सब दिखेगा। So a mixture shows the properties of its constituents but compounds have different properties from its constituents. याद है हाइड्रोजन एक कंबस्टिबल गैस है, ऑक्सीजन सपोर्ट्स कंबशन, बट पानी क्या करता है, आग को बुझा देता है। Compounds have different properties from its constituents. Okay, then constituents can be separated by physical methods. मेरे को भैया पता है दो घंटे लग जाएंगे, बट मैं आपको कह रही हूँ मैं एक एक कॉन्स्टिट्यूएंट को अलग कर सकती हूँ। भैया ये मूंगफली की पाइल लगा दी मैंने यहाँ पे, ये मटर मटर लगा दिए यहाँ पे, मैंने ये बड़े बड़े इकट्ठे कर दिए, मतलब चाहे टाइम लगे बट मैं इनको फिजिकल मेथड से सेपरेट कर सकती हूँ। बट कंपाउंड्स में जो कॉन्स्टिट्यूएंट्स हैं they can be separated only by chemical method. भैया मैं हाथ पानी में हाथ डाल के हाइड्रोजन का बाहर नहीं निकाल सकती, इवेपोरेशन नहीं कर सकती, फिल्ट्रेशन नहीं कर सकती। मुझे पानी में अगर पानी को कॉन्स्टिट्यूएंट्स में तोड़ना है तो केमिकल प्रोसेस करना पड़ेगा, इलेक्ट्रोलिसिस करना पड़ेगा। तो mixture can be separated by physical methods, compounds can be separated by chemical methods. ठीक है, चलो अब देखो, अब हमारा जो है बच्चा इसी के साथ हमारा वो जो फ्लो चार्ट था, है ना, जो फ्लो चार्ट था वो निपटता है। Pure substances, impure substances, elements, compound, metal, non metal, metalloids, homogeneous, heterogeneous mixture, पूरा निपटता है। अब हम अपने जो चैप्टर में थोड़ा आगे बढ़ते हैं और अब डिस्कस करते हैं एक टॉपिक जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, इंटरेस्टिंग है और इससे हमारे न्यूमेरिकल्स भी आते हैं, जो कि है कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सोल्यूशन। अब let us suppose मेरे पास दो ग्लास हैं, दोनों ग्लास में मैंने इक्वल पानी ले लिया, दोनों को मैंने आधा आधा पानी से भर दिया। अब इसमें मैंने डाला तीन स्पून सॉल्ट, ठीक है, इसमें मैंने तीन चम्मच नमक डाला और इसमें मैंने एक चम्मच नमक डाला। तो मुझे जल्दी से कमेंट्स में बताओ कि इस ए और बी बीकर में से कौन सा मोर कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है। मैं भी एक्सप्लेन करूंगी बट जरा देखूं पता है आपको कि नहीं, बताओ बताओ। Five four three two one, भोपू बज गया। <laughs> ठीक है, तो ये एक कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन है। A solution may have a small amount of solute in it while an other solution may have a large amount of solute in it. तो जिसमें ज़्यादा quantity, large amount of solute, उसको कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन बोलते हैं, जिसमें कम क्वांटिटी ऑफ सॉल्यूट है उसको डाइल्यूट सॉल्यूशन बोलेंगे। ठीक है, क्लियर है इतना? तो चलो फिर आगे।
ओके, अब देखो, <clears throat> concentration of a solution is the amount of solute present in a given amount of solution. किसी भी सॉल्यूशन में, सॉल्यूशन के दो कंपोनेंट्स हैं, सॉल्यूट एंड सॉल्वेंट, किसी भी सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट है वही क्या होता है, वही होता है हमारा, वही होता है हमारा कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन। किसी भी सॉल्यूशन में क्या है, कितना सॉल्यूट है। अब बेटा जी ये जो सॉल्यूट है ना, ये मास की टर्म्स में भी हो सकता है, वॉल्यूम के टर्म्स में भी हो सकता है। जैसे कि, जैसे कि मैं बोलूं मैंने पाँच ग्राम नमक घोल दिया, मास हो गया। मैंने बोला मैंने पाँच एम एल अल्कोहल मिला दिया, वॉल्यूम हो गया। तो मैं सॉल्यूट को मास में भी ले सकती हूँ और वॉल्यूम के टर्म्स में भी ले सकती हूँ। सिमिलरली मैं सॉल्यूशन के अमाउंट को भी मास के टर्म्स में भी ले सकती हूँ और वॉल्यूम के टर्म्स में भी ले सकती हूँ। ठीक है, अब आपको ये न्यूमेरिकल सॉल्व करने के लिए बच्चा कुछ फॉर्मूला तो लर्न करने पड़ेंगे। तो फॉर्मूला लर्न नहीं करेंगे, हम सिखाएंगे। और या देखो, सबसे पहला है mass by mass percentage of a solution. जब भी आपको कुछ ऐसा गिवन होता है ना, मुझे कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन निकालनी है, कोई वैल्यू निकलेगी, एक न्यूमेरिकल वैल्यू आएगी, फॉर्मूला यूज करना पड़ेगा। तो अगर आपको गिवन है मास बाय मास परसेंट, कभी भी आपको अगर ऐसे गिवन है ना फॉर्मूला, देखो बच्चों को लर्न करने में प्रॉब्लम होती है यार, ऊपर अपॉन में क्या आएगा, डिनोमिनेटर में क्या आएगा, हमें क्या पता। ये देखो बाय से पहले जो चीज होती है ना वो सॉल्यूट को रिप्रेजेंट करती है, और बाय के जो बाद वाली चीज होती है वो सॉल्यूशन को रिप्रेजेंट करती है। और इस मास बाय मास को मैं m स्लैश एम भी लिख सकती हूँ, दोनों का मतलब सेम है। मास बाय वॉल्यूम को m स्लैश वी भी लिख सकती हूँ, वॉल्यूम बाय वॉल्यूम को v स्लैश वी भी लिख सकती हूँ। इनके मतलब क्या होते हैं, सेम होते हैं। तो अभी हम पहले फॉर्मूला को देखते हैं, मास बाय मास। पहला वाला मास किसको रिप्रेजेंट कर रहा है, सॉल्यूट को, दूसरा वाला सॉल्यूशन को, ठीक है। और परसेंटेज, कितना सिंपल फॉर्मूला हो गया। पहला वाला मास किसका है, सॉल्यूट का है, तो यहाँ पे क्या आएगा, मास ऑफ सॉल्यूट। दूसरा वाला मास किसका है, सॉल्यूशन का है, तो अपॉन में आएगा मास ऑफ सॉल्यूशन। और यहाँ पे क्या है, परसेंट है, तो इनटू क्या कर देंगे, हंड्रेड कर देंगे। तो बन गया बबुआ फॉर्मूला। क्या टेंशन थी इसमें। नेक्स्ट देखो मास बाय वॉल्यूम। अब मैम हमें पता है, हमें लर्न करने की जरूरत नहीं है, अब चाहे हमें कुछ भी मिल जाए। मास बाय वॉल्यूम है, पहला किसको रिप्रेजेंट करेगा, सॉल्यूट को, तो मतलब हमें मास ऑफ सॉल्यूट गिवन है। दूसरा वाला रिप्रेजेंट करेगा सॉल्यूशन को, यानी कि मेरे को सॉल्यूशन की वॉल्यूम की बात करनी है। वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन और परसेंटेज के लिए इनटू हंड्रेड, ठीक है। नेक्स्ट देखो वॉल्यूम बाय वॉल्यूम परसेंटेज, पहला वॉल्यूम रिप्रेजेंट कर रहा है सॉल्यूट को, तो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूट, दूसरा वॉल्यूम रिप्रेजेंट कर रहा है सॉल्यूशन को, तो अपॉन में वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन।
इंटू हंड्रेड। तो ये है, ये है बच्चा पार्टी आप लोगों के लिए फॉर्मूला जिनसे आप न्यूमेरिकल जो है कोई भी सॉल्व कर सकते हैं और झटपट सॉल्व कर सकते हैं। तो अब आपके लिए मैं एक दो न्यूमेरिकल्स लेकर आई हूँ। भैया बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस करे दिल का तसल्ली ना मिले, और तसल्ली जरूरी है हमारी। तो देखो, if 110 gram of copper sulfate is present in 550 gram of solution, यहाँ ग्राम है, यहाँ ग्राम है, ठीक है। कह रहा है कैलकुलेट द कॉन्सेंट्रेशन, ग्राम और ग्राम मतलब मास बाय मास की बात कर रहा है, तो mass by mass percentage of a solution, concentration निकालना ना, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन। तो ये कॉन्सेंट्रेशन ऑफ अ सॉल्यूशन के ही तो फॉर्मूला देखे हैं, और ग्राम और ग्राम से पता लग गया कि मास बाय मास की बात कर रहा है। मास बाय मास परसेंटेज का फॉर्मूला क्या होता है, मास ऑफ सॉल्यूट होता है अपॉन मास ऑफ सॉल्यूशन होता है इनटू हंड्रेड होता है। अब देखो 110 gram of copper sulphate in 550 gram of solution, solute भी गिवन है, सॉल्यूशन का भी मास गिवन है, तो 110 अपॉन 550 इंटू क्या हो जाएगा, 100 हो जाएगा, और इससे आपका क्या आ जाएगा, आंसर आ जाएगा। देखो वन जा फाइव जा, तो आंसर क्या आ जाएगा, 20% आ जाएगा, ठीक है, क्लियर हो गया, okay. Then we have in 500 gram of water, 30 gram of glucose and 20 gram of common salt are dissolved. Calculate the concentration of glucose and common salt in terms of mass by mass percentage. ओ हो हो हो, बच्चे तो इतनी सारी लाइनें देख के घबरा जाते हैं, पर घबराने की बात नहीं, बहुत सिंपल क्वेश्चन है। सबसे पहले हम ये जानते हैं कि जो सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन किससे मिलके बनता है, सॉल्यूशन मिलके बनता है सॉल्वेंट से और सॉल्यूट से। तो अगर मैं बोलूं कि मास ऑफ सॉल्यूशन कैसे आएगा, तो मास ऑफ सॉल्यूशन में कुछ भी नहीं है, मास ऑफ सॉल्यूशन में क्या हो जाएगा, mass of solvent, mass of solvent plus mass of solute, ठीक है, mass of solvent plus mass of solute. अब आपको बहुत अच्छे से समझ आ रहा है, मुझे 500 ग्राम वाटर गिवन है, मतलब क्या गिवन है, सॉल्यूट, सॉरी सॉल्वेंट गिवन है, ठीक है। उसके बाद मुझे 30 ग्राम ग्लूकोज और 20 ग्राम कॉमन सॉल्ट, तो मेरे को दो सॉल्यूट्स गिवन है, ये सॉल्यूट 1 गिवन है, सॉल्यूट 2 गिवन है। तो अब देखो टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, 500 पानी का, 30 एक का, 20 एक का, तो टोटल मास ऑफ सॉल्यूशन कितना हो गया, 550 ग्राम हो गया। मुझे डिनोमिनेटर में तो मास ऑफ सॉल्यूशन चाहिए ना, तो 550 ग्राम हो गया। मास ऑफ सॉल्यूशन कैसे आएगा, सॉल्वेंट और सॉल्यूट को प्लस कर दो, चाहे कितने भी सॉल्यूट हो भैया, हमें क्या लेना देना, भाई तुम्हारी प्रॉब्लम है, हमारी थोड़ी ना प्रॉब्लम है। अब कहता है कि ग्लूकोज की कॉन्सेंट्रेशन निकालो।
मास बाय मास परसेंटेज किसका निकालना है? ग्लूकोज का निकालना है। तो पहले क्या आएगा? मास ऑफ ग्लूकोज अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन अपॉन में मास ऑफ सॉल्यूशन इनटू में हंड्रेड। तो ये क्या हो जाएगा? मास ऑफ ग्लूकोज मुझे गिवन है थर्टी, अपॉन में आ जाएगा फाइव फिफ्टी, इनटू में आ जाएगा हंड्रेड और इससे आपका आंसर आ जाएगा। उसके बाद common salt in terms of mass by mass, common salt के लिए ट्वेंटी अपॉन फाइव फिफ्टी इंटू हंड्रेड। और आप लोगों को क्या काम करना है, कमेंट्स में मुझे इन दोनों ए और बी के आंसर्स जो हैं वो मुझे कमेंट्स में बताने हैं, ठीक है। चलो अब आगे चलते हैं और अब कुछ इंपॉर्टेंट और बढ़िया सी भैया बहुत इंटरेस्टिंग टर्म्स हैं, इनको डिस्कस करते हैं। पहली टर्म क्या है? सैचुरेटेड सॉल्यूशन, और दूसरा क्या है? अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन। अब सैचुरेटेड सॉल्यूशन क्या होता है? A solution in which no more solute can be dissolved at a particular temperature is called a saturated solution. Let us suppose बच्चा मेरे पास क्या है, पानी ले रखा है मैंने, ठीक है। मैंने इस पानी में क्या करा, पहले एक चम्मच नमक डाला, घुल गया। चम्मच छोड़ो <laughs> मैंने पांच ग्राम नमक डाला, घुल गया, दस ग्राम डाला, घुल गया, पंद्रह डाला, घुल गया, बीस डाला, घुल गया। बट जब मैंने इक्कीस ग्राम नमक डाला तो भैया बीस तक, बीस वाला घुला हुआ है, बट जब मैंने एक ग्राम और डाला तो वो एक ग्राम ना घुला नहीं, वो ना नीचे जाके ऐसे बैठ गया है। मतलब ये सॉल्यूशन अब क्या बन गया है, इस सॉल्यूशन में अब और नमक नहीं डाला जा सकता, वो घुल ही नहीं रहा यार, वेस्टेज का है करनी। तो ये एक ऐसा सॉल्यूशन बन चुका है जिसमें अब और सॉल्यूट नहीं डाला जा सकता, वो घुल ही नहीं रहा है। तो एक ऐसा solution in which no more solute can be dissolved at a particular temperature is called a saturated solution. तो ये क्या बन गया मेरा, सैचुरेटेड सॉल्यूशन बन गया, ठीक है। अब अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन बिल्कुल इसका उल्टा है। A solution in which more solute can be dissolved at a particular temperature is called an unsaturated solution. मेरे पास पानी है, मैंने पाँच ग्राम नमक डाला, घुल गया, दस डाला, घुल गया, तो मतलब ये क्या है, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन है। मतलब अभी मैं इसमें और नमक डाल सकती हूँ और सॉल्यूट डाल सकती हूँ, ठीक है। तो क्या हो गया, अनसैचुरेटेड। एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें और सॉल्यूट नहीं डाला जा सकता, घुल ही नहीं रहा है, वो सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। बट एक ऐसा सॉल्यूशन जिसमें अभी और सॉल्यूट डाला जा सकता है, भैया आने दो आने दो, ठीक है, वो क्या हो गया, अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन हो गया। अब देखिए effect of temperature on a saturated solution and on a saturated solution ये, ठीक है। देखो ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर, ये कॉन्सेप्ट ना बहुत इंटरेस्टिंग है, इसको ना ध्यान से देखना। लेट अस सपोज बच्चा, लेट अस सपोज मेरे पास ये बीकर है, ठीक है, मैंने नमक और पानी ले रखा है।
अब हम लोग चैप्टर वन में पढ़ चुके हैं कि जब हम नमक को पानी में घोलते हैं तो जो नमक के पार्टिकल्स हैं वो वाटर के पार्टिकल्स के बीच में जो स्पेसेस होती हैं उनके बीच में जाके बैठ जाते हैं। ठीक है, अब ये क्या है, ये एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन है। ठीक है, मतलब मैंने इसमें नमक डाला हुआ है जो पानी के पार्टिकल्स के बीच में है और ना खचाखच भरा हुआ है, मतलब पानी के पार्टिकल्स के बीच में अब और जगह ही नहीं बची है कि जो नया नमक आ रहा है उसको घोल सके, उसको दे सके जगह। भैया तुमने अपने घर में गेस्ट बुलाए कि आ जाओ आ जाओ, दो लोग आए, ठीक है, उनको बिस्तरे दे दिए, कंबल दे दिए, तीन लोग आए, चलो जैसे तैसे मैनेज कर लिया, दस लोग आ गए, भैया तुम्हारे घर में जगह ही नहीं है, तो तुम उन दस लोगों को कहोगे ना भैया सॉरी। ठीक है, तो सिमिलरली ये एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन है, वाटर के पार्टिकल्स के बीच में नमक के पार्टिकल्स एकदम खचाखच भरे हुए हैं, जगह ही नहीं है, और कुछ सॉल्ट जो है मेरा यहाँ नीचे दुखी होके बैठा है, मुझे तो जगह ही नहीं मिली, ये कह रहा है भैया जगह है, बहुत जगह है, ये कह रहे हैं नहीं जगह है, बहुत जगह है, नहीं जगह है, यही लड़ाइयाँ चली जा रही हैं। तो मैंने क्या करा, भैया रुको जगह बनाते हैं, मैंने टेम्परेचर को क्या करा, इंक्रीज करा। अब आप बहुत अच्छे से जानते हो, हम पिछले लेक्चर में पढ़ चुके हैं कि जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करते हैं तो पार्टिकल्स की काइनेटिक एनर्जी बढ़ जाती है और पार्टिकल्स दूर दूर हो जाते हैं। तो ये जो वाटर के पार्टिकल्स पहले यहाँ थे, अब ये क्या हो गए, दूर दूर हो गए। तो अब इनके बीच में जो नमक था, इनके बीच में अब जगह बन चुकी है। ठीक है, टेम्परेचर बढ़ाने पे नमक, सॉरी वाटर के पार्टिकल्स दूर दूर हो गए। तो पहले तो ये खचाखच भरे हुए थे, इनमें सांस लेने की भी जगह नहीं थी, बट अब यहाँ पे स्पेसेस बन चुकी हैं। तो जो नमक बच्चा नीचे बैठा हुआ था वो नमक क्या करेगा, पानी के पार्टिकल्स के बीच की स्पेसेस को ऑक्यूपाई कर लेगा, मतलब वो भी सॉल्यूबल हो जाएगा, घुल जाएगा। ठीक है, मतलब ऐसे होता है ना कि मैम बोले उस रूम में मत जाना, वहाँ वर्कशॉप चल रही है और वहाँ पे पीटी टीचर जो है आपके ऐसे करके खड़े होते हैं, don't go inside. But अगर दो मिनट के लिए पीटी टीचर बाहर के आ गए तो बच्चे भाग जाते हैं, चल चल देख कर आते हैं किस चीज़ की वर्कशॉप है। वैसे ही मैंने टेम्परेचर क्या बढ़ाया, पार्टिकल्स दूर दूर हो गए और जो नीचे नमक बैठा हुआ था वो पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस जो बढ़ चुकी हैं अब उनमें जाके बैठ गया। तो ये क्या बन चुका है, अब एक अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन बन चुका है, मतलब और नमक में डाल सकती तो वो भी घुल जाएगा। तो ऑन इंक्रीजिंग द टेम्परेचर एक सैचुरेटेड सॉल्यूशन जो है वो अनसैचुरेटेड सॉल्यूशन में क्या हो गया, कन्वर्ट हो गया। पर मैम आपने इंक्रीजिंग टेम्परेचर तो बढ़ा बता दिया, डिक्रीजिंग टेम्परेचर में क्या होगा? तो देखो मैंने क्या करा, मैंने टेम्परेचर को डिक्रीज कर दिया, मैंने टेम्परेचर को डिक्रीज कर दिया। अब क्या हुआ, पानी के पार्टिकल्स जो हैं फिर से पास पास आगे। टेम्परेचर डिक्रीज करने पे क्या होता है, particles come closer to each other. तो पार्टिकल्स जो है पानी के पास पास आ गए। तो उन्होंने नमक के पार्टिकल्स को कहा हम कुछ देर के लिए साइड क्या हुए, तुम तो हमारे बीच की जगह लेके बैठ गए, चलो निकलो यहाँ से। तो जो बेचारा नमक घुल पाया था ना यहाँ पे, जो नमक बेचारा घुल गया था उसको अब फिर से बाहर आना पड़ेगा, मतलब सॉल्यूट क्या हो जाएगा, सेपरेट आउट हो जाएगा।
ठीक है, क्लियर है। टेम्परेचर बढ़ाने पे पार्टिकल्स के बीच में जगह बनी तो जो नमक नहीं घुला हुआ था वो भी घुल गया, क्योंकि पार्टिकल्स के बीच में स्पेसेस बढ़ गई तो वो जो है उन स्पेसेस के बीच में जाके बैठ गया। बट जब मैंने टेम्परेचर कम करा, पार्टिकल्स पानी के फिर से पास पास आ गए, पास पास आने की वजह से जो बेचारा नमक घुला भी था यार वो फिर से जो है बाहर आ गया, मतलब सॉल्यूट जो है वो सेपरेट आउट हो गया। और यही लिखा है यहाँ पे ऑन डिक्रीजिंग द टेम्परेचर, इसका जो केस है हम डिस्कस कर चुके हैं। तो था ना इंटरेस्टिंग, ठीक है, बढ़िया, ठीक है। चलो अब चलते हैं आगे और पढ़ते हैं सॉल्युबिलिटी। तो हमने बच्चा देखा कि जब हम टेम्परेचर बढ़ा रहे थे तो हमारी सॉल्युबिलिटी जो है वो इंक्रीज कर रही थी। टेम्परेचर बढ़ाया, टेम्परेचर बढ़ाया तो ये वाली चीज भी घुल गई और टेम्परेचर कम करा तो ये बाहर आ गई। तो जो सॉल्युबिलिटी है, सॉल्युबिलिटी को पढ़ो, देखो क्या होता है। The maximum amount of solute which can be dissolved in 100 grams of solvent at a specified temperature is known as solubility of that solute in that solvent at that temperature. Time time फिस हो गई, कोई नहीं, टाइम टाइम फिस हुई। आओ इसको एक एक करके समझेंगे, उल्टा चलते हैं। देखो एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर ले लो, मैंने टेम्परेचर ले लिया 25 डिग्री, <clears throat> उस पर मैंने ले लिया 100 ग्राम सॉल्वेंट। मैंने 25 डिग्री पे 100 ग्राम पानी ले लिया, सॉल्वेंट ले लिया, ठीक है। The maximum amount of solute which can be dissolved in 100 grams of solvent at a specified temperature. मैंने एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर ले लिया, मैंने उसमें 100 ग्राम पानी ले लिया। <clears throat> अब मैं 100 ग्राम पानी में पहले मैंने 5 ग्राम नमक डाला, <coughs> सॉरी सॉरी मैंने इसमें 5 ग्राम नमक डाला, घुल गया। 10 ग्राम नमक डाला, घुल गया। 15 डाला, घुल गया। 20 डाला, घुल गया। बट जैसे ही मैंने एक एक्स्ट्रा ग्राम और डाला वो घुलना बंद हो गया। तो मतलब मैक्सिमम अमाउंट ऑफ सॉल्यूट कितना घुल पा रहा है, 20 ग्राम घुल पा रहा है। तो यही क्या हो गया, यही हो गया solubility of that solute in that solvent at that temperature. मैंने एक स्पेसिफाइड टेम्परेचर पे 100 ग्राम सॉल्वेंट लिया और उस सॉल्वेंट में मैक्सिमम 20 ग्राम सॉल्यूट जो है वो घुल रहा है, उसके बाद घुलना बंद हो रहा है। भैया तुम अपना काम से काम रखो, हम ना घुलते, घुलना बंद हो रहा है। तो जो maximum amount of solute which can be dissolved in 100 gram of solvent at a specified temperature is known as solubility. And solubility generally increases on increasing the temperature, जैसे हमने पीछे देखा, and generally decreases on decreasing the temperature. ठीक है, क्लियर हो गया सॉल्युबिलिटी, समझ आया कि नहीं आया बता देना यार कमेंट्स में। तो अब आ गए हैं, अब आ गए हैं बच्चा हम हमारे one of the, one of the क्या लास्ट टॉपिक्स पे ही आ गए हैं, जो कि है हमारे फिजिकल एंड केमिकल चेंजेस। ये यार आप पढ़ चुके हो यार, छोटी क्लासेस में आते हैं आपको फिजिकल और केमिकल चेंजेस, बस यही है। वो छोटी क्लासेस में सिंपल सिंपल एग्जाम्पल दिए थे और थोड़े हाई फाई एग्जाम्पल डिस्कस कर लेंगे, ठीक है। तो फिजिकल चेंज क्या होता है, लेट अस सपोज आपने अपनी कॉपी से एक पेपर फाड़ा और उसका क्या बना दिया, प्लेन बना दिया।
तो अब अगर मैं आपको बोलूं कि भैया जो प्लेन बना है क्या वो असली प्लेन है, आप कहोगे मैम <laughs> हाँ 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 कैसी बातें कर रहे हो, हमने कॉपी से पेपर फाड़ा, बस पेपर ही तो है, प्लेन ही तो बनाया उसका, शेप ही तो चेंज करी है, शेप ही तो चेंज करी है, पेपर तो अभी भी पेपर ही है, है कि नहीं। अब मैं आपको बोलूं यार मेरे पास लकड़ी थी, लकड़ी का ऐसे टुकड़ा था, मैंने उसको तोड़ दिया, तो क्या टूटने के बाद वो सोना बन गया? आप कहोगे <laughs> मैम कैसी बातें कर रहे हो, बस टूटी तो है, बस उसका साइज ही तो चेंज हुआ है, है तो वो अभी भी लकड़ी ही, ठीक है, ओके। फिर मैंने कहा यार मेरे पास ना बर्फ है, मेरे पास क्या है, बर्फ है, आइस है, जो कि सॉलिड है, वो पिघल गई और क्या बन गया, वाटर बन गया, जो कि लिक्विड है। तो क्या कोई नई चीज बनी? तो आप कहोगे <laughs> मैम कैसी बातें कर रहे हो, आइस भी H2O ही है, वाटर भी H2O ही है, सेम चीजें ही तो है, स्टेट चेंज हो रहा हुआ, स्टेट चेंज हो रहा है तो क्या हो गया, चीज तो सेम ही है। तो बच्चा ऐसे चेंजेस जहां कोई नई चीज नहीं बनती है उनको बोलते हैं physical changes. Those changes in which no new substances are formed are called physical changes. In a physical change, the substances involved do not change their identity. भैया जब प्लेन है ना, वो कागज ही रहेगा, असली प्लेन ना बन गया वो। हमारा जो है पानी, ये भी H2O, ये भी H2O, लकड़ी जो है वो टूटने के बाद भी लकड़ी ही रहेगी। कांच का ग्लास अगर नीचे गिर गया, भैया कांच का ग्लास मम्मी का तोड़ मत देना तुम, फिर फ्लाइंग चप्पल रिसीव्ड, ठीक है। कांच का ग्लास नीचे गिर गया सोना नहीं बन जाएगा, नहीं तो सब अपने घर पे कांच के ग्लास तोड़ते फिरेंगे। तो the identity remains the same. They can be easily returned to their original form by some physical process. Okay, this means that physical changes can be easily reversed. The changes in physical state, the changes in physical state, size and shape of a substance are physical changes. अगर किसी भी substance की shape में, size में या फिर state में फर्क आता है तो उसको क्या बोलेंगे? उसको बोलेंगे physical change. ठीक है, देखो Examples of physical changes, ice is heated, it melts to form water, but ice भी क्या है, H2O है, water भी क्या है, H2O है। Though ice and water look different, they are both made of water particles. H2O ही तो है, तो इसलिए melting of ice क्या है, physical change है। Water is heated, same water को हीट करा, स्टीम बन गई, वाटर लिक्विड फॉर्म में भी H2O था, स्टीम की फॉर्म में भी H2O है, कोई नई चीज नहीं बनी, physical change. When a glass cup breaks, it forms many pieces. कांच टूट गया भैया, टूट गया, छन करके टूट गया, पर टूटने के बाद भी नीचे जो जमीन पे गिरे हैं कांच के ही तो पीसेस है, कौन सा नीचे गिर के सोना बन गया, तो इसलिए ये भी क्या हुआ, फिजिकल चेंज हो गया। ओके, अब आते हैं केमिकल चेंजेस पे। पता ही है यार आपको तो केमिकल चेंजेस क्या होते हैं, ऐसे चेंजेस जहां न्यू चीजें बनती हैं। आपने कॉपी से पेपर फाड़ के उसका प्लेन बनाया, प्लेन भी कागज है, कॉपी से फाड़ा वो भी कागज था, बट अगर आपने उस कागज को भैया जला दिया तो क्या बनेंगी, ये काली काली राखें टेढ़े टेढ़े राख बन गई, ऐश बन गई। तो क्या आप उस ऐश को फिर से पेपर बना सकते हो? नहीं बना सकते, नई चीज बन गई यार। तो ये क्या हो गया? Chemical change. Those changes in which new substances are formed are called chemical changes. In a chemical change, the substances involved change their identity. मेरे पास क्या था? सफेद एकदम कोरा कागज था, अब वो काली काली राखें बन चुका है, आइडेंटिटी चेंज हो चुकी है। They get converted into a new substance entirely. The new substances usually cannot be returned to their original form. भैया तुम उस राख को जितना भी छू मंतर छू मंतर कर लो ना, वो फिर से कागज नहीं बनेगी। तो the substances usually cannot be returned to their original form. This means that they are usually irreversible. ठीक है, क्लियर है? समझे कि नहीं समझे? चमका कि नहीं चमका? तो चलो फिर आगे। अब एग्जाम्पल्स देख लीजिए। एग्जाम्पल्स ऑफ केमिकल चेंजेस क्या हो गया हमारा? मैग्नीशियम वायर को जब हम हीट करते हैं, मैग्नीशियम रिबन हमारा Mg ये होता है, हीट होने पे वो एक वाइट कलर का पाउडर बनाता है MgO। अब आप लोग बड़े हो गए हो, आपको पता है कि ये और ये दोनों डिफरेंट चीज़ें हैं, ये दोनों अलग चीज़ें हैं, न्यू सब्सटेंस बन चुका है। तो ये चेंज कैसा हुआ? सही पकड़े हैं, केमिकल चेंज हुआ। When magnesium wire is heated, burns in air to form a white powder called magnesium oxide. The magnesium oxide is entirely a new substance, thus a, uh, thus a new chemical substance is formed. तो इसलिए क्या हो गया? केमिकल चेंज हो गया। Okay, then we have if we burn a piece of paper, तो क्या होगा? जब भैया हम कागज को जलाते हैं तो क्या प्रोड्यूस होता है? Carbon dioxide, smoke, heat, light, नई चीजें बन रही हैं कागज को जलाने पे। तो ये भी क्या हो गया? हमारा केमिकल चेंज हो गया। Then we have rusting of iron. भैया हमारे घर कोई नया गेट लगा है, दरवाजा लगा है, कील पे फोटो टांग रखी है, उस पे क्या हो जाता है? जंग लग जाता है। अब मेरे पास आयरन था, आयरन की क्या बन जाती है? रस्ट बन जाती है। F E two O three dot X H two O, ये रस्ट का फॉर्मूला है, आप टेंथ स्टैंडर्ड में पढ़ेंगे। तो भैया इन दोनों में क्या है? दुनिया जहान का अंतर है, जमीन और आसमान का अंतर है, नई चीजें हैं दोनों, न्यू सब्सटेंस बन चुका है। ये जो रेडिश ब्राउन है ना, ये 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 फॉर्मूला उसका, <laughs> ठीक है। तो नया सब्सटेंस बना तो क्या हो गया? केमिकल चेंज हो गया। अब मुझे आप कमेंट्स में ये बताएंगे कि बर्निंग ऑफ कैंडल क्या है। मैं आपको फाइव सेकेंड्स देती हूँ। Burning of candle physical change है, बर्निंग ऑफ कैंडल एक केमिकल चेंज है, या फिर बर्निंग ऑफ कैंडल बोथ है। ठीक है, पांच सेकंड आपको दिए। फोन अ फ्रेंड करना चाहेंगे, ऑडियंस पोल करना चाहेंगे, या आस्क द एक्सपर्ट करना चाहेंगे? ठीक है, तो फाइव फोर थ्री टू वन, समय समाप्त हुआ। आपने करा है आस्क द एक्सपर्ट, नहीं तो आंसर भी कर दिया होगा तो बहुत ही बढ़िया बात है, नहीं तो मैं बताती हूँ। देखिए बेटा, बर्निंग ऑफ कैंडल में हमारा करेक्ट आंसर है both. It is both physical change as well as chemical change. ठीक है, बर्निंग ऑफ कैंडल में फिजिकल चेंज कब होता है? देखो, हमने भैया दिवालियों पे कैंडल जल, दिवाली पे कैंडल्स जलाते हैं, वैसे भी कैंडल जलाते हैं, इतनी बड़ी कैंडल होती है, कुछ घंटों बाद इतनी सी रह जाती है। वैक्स क्या हो रही है? मेल्ट हो रही है। पहले हमारे पास सॉलिड वैक्स थी, मेल्ट होके लिक्विड बन गई, फिजिकल स्टेट में चेंज आ रहा है, तो ये कैसा चेंज हो गया? फिजिकल चेंज हो गया। तो फिजिकल चेंज कौन सा है बर्निंग ऑफ कैंडल में? The melting of wax. Chemical change कौन सा है? आप लोगों ने कैंडल्स में ऐसी काली काली चीजें देखी होंगी, इनको बोला जाता है विक। तो केमिकल चेंज कौन सा हुआ? कैंडल जब जलती है तो केमिकल चेंज उसमें कौन सा होता है? केमिकल चेंज होता है burning of wick. Burning of wick. जब ये विक बेटा बर्न होती है तो इससे carbon dioxide, heat, light, smoke, water vapour, ये सारी चीजें प्रोड्यूस होती हैं, नई नई चीजें बन जाती हैं। तो वो क्या हो गया? Chemical change. तो जब आपकी कैंडल बर्न होती है तो आपका क्या हो रहा है? फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज। ठीक है, तो फिजिकल और केमिकल चेंज क्या आप लोगों को समझ आया? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? तो अब आप लोगों के लिए एक ही क्वेश्चन है, classify the following as chemical और फिजिकल चेंजेस। ठीक है, तो देखिए कटिंग ऑफ ट्रीज, भैया पेड़ काटा, साइज में चेंज हुआ, ठीक है, तो ये क्या हो गया हमारा? फिजिकल चेंज हो गया। Melting of butter in a pan, melting state में चेंज हुआ, फिजिकल चेंज है। रस्टिंग ऑफ अलमीरा, अभी पीछे रस्टिंग देखी हमने, नई चीज बन रही है, chemical change. Boiling of water to form steam, state में चेंज आ रहा है, physical change. Passing an electric current through water and water breaking down into hydrogen and oxygen, electrolysis करा रहे हैं, पढ़ते तो आए हैं, केमिकल चेंज है electrolysis. Dissolving common salt in water, नमक का घोल द फिजिकल चेंज ही तो है, कोई नई चीज थोड़ी ना बनी है। Making a fruit salad with raw fruit, भैया फ्रूट्स को काट काट के काट काट के डाइटिंग कर रहे हैं हम, पर फ्रूट्स को बस काटा ही तो है, उनके शेप में उनके साइज में ही तो अंतर आया है। एप्पल तो अभी भी एप्पल है, केला तो अभी भी केला ही है, तो ये क्या हो गया? Physical change. Burning of paper and wood, we just read कि ये क्या है, हमारे केमिकल चेंज हैं। तो बच्चा पार्टी, इसी के साथ इसी के साथ हम आ गए हैं हमारे लास्ट स्लाइड पे, जो कि है थैंक यू स्लाइड। आप लोग जानते होंगे वो जो सेपरेशन वाला टॉपिक है वो अब आपका डिलीट हो चुका है, तो हम उसकी डिस्कशन नहीं करेंगे क्योंकि वो इतना लंबा टॉपिक है, जल्दी जल्दी कराएंगे तो समझ नहीं आएगा, डिटेल में कराएंगे तो भैया बहुत टाइम लग जाएगा। तो हमने जो है अपने चैप्टर को जो है ख़त्म कर दिया है। आई होप कि आपको सब समझ आया होगा इस चैप्टर में, मुझसे पढ़ने में मजा आया होगा। That's all for today from my side. Tata bye bye, sayonara बच्चों।